Hello friends, competition community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं C G P S C mains answer writing guidance program के तहत cgpsc के सात पेपर में से पेपर नंबर फोर और उसमें भी पार्ट वन के अंतर्गत आने वाले जनरल साइंस सब्जेक्ट को। जनरल साइंस सब्जेक्ट बेस्ड इस सेशन में आज हम उन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे जो आपको इसमें सर्वाधिक अंक प्राप्त करने में मदद करेगा। अब हमारा लक्ष्य है इसमें अधिकतम अंक प्राप्त करना। यदि अधिकतम या मैक्सिमम मार्क्स आपको प्राप्त करना है तो हम ऐसा क्या करें कि इसमें ये चीजें हासिल हो जाए। तो सबसे पहले याद रखिएगा फ्रेंड्स कि इसमें आपको सटीक एवं सही अप्रोच आपको जानना पड़ेगा। दूसरा, इसका एक एनालिटिकल व्यू या अप्रोच भी आपको इसमें रखना पड़ेगा ताकि बेहतर स्ट्रेटजी बन सके कि कहां से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कहां से प्रश्न कम पूछे जा रहे हैं, कहां ज्यादा अंक मिलता है, ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कहां छोटे प्रश्न ही हमेशा पूछे जा रहे हैं। और तीसरा पार्ट होगा कि इसमें आपकी आंसर राइटिंग की शैली या उसका एक पैमाना क्या होना चाहिए ताकि इसमें ज्यादा से ज्यादा मार्क्स प्राप्त हो सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अंतिम लक्ष्य हमारा है कि इस पेपर में या इस भाग में हमको ज्यादा अंक प्राप्त करना है। अब एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी आप cgpsc मेंस के सात पेपर को देखते हैं तो कोई भी पेपर दो सौ मार्क्स का मिलके बना है। वैसे ये पेपर भी वैसे ही है कि सात पेपर में से पेपर नंबर फोर है और पेपर नंबर फोर में हम देखते हैं इसमें भी दो सौ मार्क्स पूछे जाने हैं। अब ये जो पेपर फोर है, किसी भी पेपर की तरह ये भी क्या है, तीन पार्ट में डिवाइडेड है, जिसमें पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री है। तो पार्ट वन का डिटेल है जिसमें कि जनरल साइंस आता है और जनरल साइंस में तीन सब्जेक्ट आते हैं, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी। अब बात आती है कि ये दो सौ मार्क्स में इस पेपर नंबर फोर के पार्ट वन से कितने प्रश्न आएंगे, कितने अंक के प्रश्न आएंगे। तो कितने अंक के प्रश्न आएंगे, तो आंसर है क्या है, पचहत्तर अंक आएंगे। पचहत्तर मार्क्स इस पेपर से पूछे जाएंगे। अब आप बोलेंगे कि क्या पच्चीस पच्चीस और पच्चीस में डिवाइडेड है? नो। याद रखना कि कभी भी ऐसा दो हज़ार इक्कीस का पेपर, दो हज़ार बीस, उन्नीस, अठारह, जब ये नए सिलेबस आधारित पेपर में आप उसका एक एनालिसिस करेंगे तो बिल्कुल इस ट्रेंड को फॉलो नहीं किया गया है। आपको बस एक ही बात समझनी है कि पेपर फोर के पार्ट वन से पचहत्तर मार्क्स पूछे जाएंगे। उस पचहत्तर में बिल्कुल कहीं पे ये नहीं समझेंगे आप कि पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस आएगा। आपको अभी थोड़ी देर बाद मैं आपका इसका एनालिसिस बताऊंगा जिसमें कि कहां से कितने मार्क्स के क्वेश्चंस किस प्रकार से पूछे गए हैं। अब बात आती है कि जनरल साइंस को अप्रोच कैसे करें और इसमें अंक कैसे ज्यादा आपको प्राप्त करें। आइए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं उन सभी बिंदुओं के साथ ताकि आपका अंतिम लक्ष्य प्राप्त हो सके।
तो देखिए यहाँ पे ये है आपका general science paper four part one, और पार्ट वन में आता है हमारे पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। अब फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में जब इसे अप्रोच करेंगे तो सबसे पहले एक हैरान करने वाली बात, या कह सकते हैं एक अविश्वसनीय बात, या कहें आपको अभी तक बहुतायत स्टूडेंट को नहीं है मालूम है ऐसी बात, वो बात आपसे मैं शेयर करूंगा। ये बात है कि ये सात पेपर में से एकमात्र ऐसा पेपर है जहां पे आप सेवेंटी भी नहीं, एटी भी नहीं, नाइंटी परसेंट तक स्कोर कर सकते हैं। अब ये बात बहुत आए स्टूडेंट को नहीं मालूम होती है, लेकिन क्या ऐसा संभव है? तो बिल्कुल संभव है, क्योंकि हम उन बिंदुओं पर भी चर्चा करेंगे कि आप दो सौ में एक सौ साठ मतलब कितना हो गया अस्सी परसेंट, और एक सौ अस्सी यानी कि नब्बे परसेंट तक स्कोर अचीव कर सकते हैं। कैसे हासिल करेंगे और क्या इसके आधार पर इसके पीछे क्या ऐसे तर्क दिए जाएंगे, उन बातों को हम इस सेशन के दौरान हम समझेंगे। अब देखिए ये जो है चार महत्वपूर्ण सीढ़ियां यहां बनी हुई है। इस सेशन को इन्हीं बिंदुओं के आधार पर हम डिस्कस करेंगे, जिसमें कि आपको जो शुरुआत में मैंने डिस्कस किया था कि इसका स्ट्रैटेजी और इसका अप्रोच, ये तभी हम यहाँ पे इसे समझ पाएंगे जब इसके सिलेबस को और प्रीवियस ईयर आए हुए क्वेश्चंस के ट्रेंड को समझेंगे। तो यदि सिलेबस समझ गए, प्रीवियस आए हुए क्वेश्चन के ट्रेंड या उसको किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा रहे हैं उन बातों को समझ गए, तो आपको स्ट्रैटेजी बनाने में दिक्कत नहीं होगी। दूसरा, आप ये भी समझ पाएंगे इस पे सबसे सटीक अप्रोच क्या होगा। ठीक है, तो आइए उन बातों पर डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये समझेंगे सिलेबस क्या है और प्रश्न का प्रकार क्या है। तो अब देखते हैं हम इसके सिलेबस और प्रश्न के प्रकार को। तो पहले प्रश्न का प्रकार समझ लेते हैं, फिर सिलेबस की ओर गो थ्रू करेंगे। तो देखिए, आप ये मान के चलिए आपका यहाँ पे फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और बायोलॉजी है, ये तीन सब्जेक्ट आपके जनरल साइंस के हैं। अब इसमें प्रश्न कैसे पूछे जाएंगे, तो याद रखिएगा कि cgpsc मेंस में जब हम बात करते हैं पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री को, तो जब यहाँ पे बात करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन या किस टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे, तो पार्ट वन में जो चीज फॉलो होगा same to same part three में फॉलो होगा। क्या मैं कहना चाह रहा हूं उसे समझिए कि ये पेपर में आपको दो नंबर के, चार नंबर के, आठ नंबर के और पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सेम चीजें यहां पे भी होगी, जिसे हम पार्ट थ्री के अंदर समझेंगे कि दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यही वो बात है कि इसमें ये जो ट्रेंड फॉलो किया जा रहा है सेम ट्रेंड यहाँ पे क्वेश्चंस के टाइप फॉलो किए जाएंगे। ठीक है, इसमें कभी भी दस नंबर का क्वेश्चन कहां से इसमें नहीं पूछा जाएगा। ठीक, ये बात ध्यान रखना। उसी प्रकार पार्ट थ्री में भी हम देखेंगे तो इसमें भी दस नंबर के क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे।
पार्ट टू में ऑलरेडी मैथ्स रीजनिंग पढ़ते हैं, उसको आपका सेपरेट स्ट्रेटजी वीडियो आप देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं, आज हम जिसका डिस्कशन कर रहे हैं वो है पेपर फोर का पार्ट वन। अब यहाँ पे है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। अब ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में क्या हम यहाँ पे वो जो ट्रेंड हम समझने का प्रयास कर रहे थे, क्या प्रयास कर रहे थे कि क्या इसमें इसमें पच्चीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, है ना। आपके केमिस्ट्री के में भी क्या है, आप देखेंगे केमिस्ट्री में भी पच्चीस नंबर के आएंगे या फिर बायो में भी पच्चीस नंबर के आएंगे। तो मैंने आंसर किया था नो। याद रखिएगा, अभी थोड़ी देर बाद हम समझेंगे कि इसका जो ट्रेंड या इसका जो एनालिसिस होगा, तो कई बार क्या होता है कि इससे बत्तीस क्वेश्चन पूछे गए, कई बार इससे चौबीस नंबर के क्वेश्चन पूछे गए, कई बार इसमें आप देखेंगे अट्ठारह मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए। तो आपको यहाँ पे इसमें आप सब में अलग अलग बातें देख रहे हैं, ठीक। तो पच्चीस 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 वाली बात तो आपके दिमाग में हटा देनी है, आपको फोकस करना है एक ही बात पर कि आपको ये पचहत्तर के मार्क्स का सिलेबस को अच्छी तरीके से आपको कवर करना है। Point number one. Point number two, अब हम सिलेबस की ओर बात करते हैं। तो सिलेबस में हम पहले पकड़ेंगे केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी। तो केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी, इसी तीनों सिलेबस पर आधारित उसका हम उसके अंदर की बातों को हम समझेंगे। आपको एक बात शेयर मैं करना चाहूंगा कि जब आप पेपर फोर देने बैठेंगे, सबसे पहले पेपर खोलेंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन से स्वागत होगा, वो है केमिस्ट्री का। ऐसा मैं क्यों श्योरिटी के आधार पे कह रहा हूं, तो याद रखिएगा कि जब उसमें सिलेबस देखते हैं तो पहले केमिस्ट्री आता है, फिर फिजिक्स आता है, फिर बायो आता है। अब आपका पेपर दो हज़ार इक्कीस का पेपर उठाइए, उन्नीस का, बीस का, अट्ठारह का, तो सब में सबसे पहले केमिस्ट्री के प्रश्न से आपका जो है स्वागत किया जाएगा। अब उसके बाद फिजिक्स के क्वेश्चन और बायोलॉजी के क्वेश्चन बाद में आ रहेंगे। अब इसमें जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि क्या वो दो नंबर के रहेंगे, क्या चार नंबर के, आठ नंबर के, बिल्कुल होगा इसमें। तो प्रश्न का प्रकार की बात यहाँ पे फिर से समझ लीजिए कि ये जो प्रश्न पूछे जाएंगे दो नंबर वाले, तो दो नंबर वाले, चार नंबर वाले, आठ नंबर वाले और पंद्रह नंबर वाले। एक बात ध्यान रखिएगा, हमारे पास सब्जेक्ट है तीन। ये जो तीन सब्जेक्ट है इसमें आप अगर देखेंगे दो नंबर के कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, तो दो नंबर के याद रखिएगा यहां पर आठ नंबर के आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस प्रकार सोलह नंबर इसमें पूछे गए हैं, ठीक है। किस सब्जेक्ट में कितना पूछा जाएगा वो डिसाइडेड नहीं है, लेकिन ये डिसाइडेड है इसमें सोलह नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं। चार नंबर की जब बात की जाती है तो चार नंबर वाले कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, इस फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में तो चार नंबर के यहाँ पे पूछे जाएंगे फाइव क्वेश्चन। अब यहाँ पे इसके चार पंचे बीस, मतलब टोटल बीस नंबर हो गया, ठीक है। उसके बाद आठ नंबर के कितने पूछे जाएंगे, तो आठ नंबर के पूछे जाएंगे तीन, तो कितना हो गया, ये हो गया चौबीस नंबर। उसके बाद पंद्रह नंबर के कितने पूछे जाएंगे, तो पंद्रह नंबर के एक्चुअल में दो पूछे जाएंगे, लेकिन एक आपको अथवा में रहेगा यानी और में रहेगा, दोनों में से एक सॉल्व करना है, तो इस प्रकार इसमें आपको पंद्रह होगा। तो I think छह चार दस और पांच पंद्रह का पांच है ना, और दो दो चार एक पांच एक छह एक सात, आपको पचहत्तर मार्क्स का आपका मोटा मोटा एक व्यू आपको समझ में आ गया। तो प्रश्न का प्रकार बताना क्यों आवश्यक है, इसलिए आवश्यक है फ्रेंड्स कि आपको जो आठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में, इसमें भी कोई श्योरिटी नहीं है कि आपके फिजिक्स के ज्यादा कि केमिस्ट्री के ज्यादा कि बायो के ज्यादा। हाँ, एक तीनों का मिला जुला रूप रहेगा। अभी हम थोड़ी देर बाद इसके पेपर के विश्लेषण में पढ़ेंगे तो ये बात मैं रिपीट करूंगा। कई बार इसमें देखेंगे कि तीन क्वेश्चन आपके फिजिक्स के, तीन क्वेश्चन बायो के और दो क्वेश्चन केमिस्ट्री के दे दिया। कई बार ऐसा भी है कि ज्यादा तीन तीन केमिस्ट्री के, तीन फिजिक्स के, दो बायो के दे दिया। तो आपको ये बात को ध्यान रखना है। अब यहाँ पे पांच जो चार नंबर के पांच क्वेश्चन आएंगे, तो ये पांच क्वेश्चन में भी, भी इस ऐसा है कि दो दो और एक भी पूछ दिया है, और इसमें हम देखेंगे एक एक दो और उसके बाद एक और दो तीन हो गए, और उसके बाद बचे हुए क्या है, दो क्वेश्चन पूछे गए। तो कुल मिला के इसको भी मैं रिपीट करूंगा वहां जब प्रश्न का विश्लेषण करेंगे तो, ठीक है। एक बात श्योर क्या है, श्योर ये है कि जो तीसरा है आठ नंबर का क्वेश्चन, इसमें पिछले साल के ट्रेंड अगर देखें, पिछले अट्ठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस के पेपर में, तो सभी में क्या है, फिजिक्स के एक, फिजिक्स के एक, बायो केमिस्ट्री के एक और बायो के एक, तीनों से एक एक क्वेश्चन आते हैं आठ आठ नंबर के, और वो चौबीस नंबर में पूछा जाता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना आप। तो ये बात आपका श्योर है कि इसमें तीनों सब्जेक्ट को एक एक क्वेश्चन का हिस्सा दिया गया, शेयर दिया गया है। अब ये बात देखिए लास्ट वाला, ये फिर से आपके लिए मिस्ट्री है। एक साल ऐसा भी है जिसमें बायो के ही दोनों क्वेश्चन पूछ दिया था पंद्रह पंद्रह का, और एक साल ऐसा है कि आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री पूछा है, तो एक को तो छोड़ना ही पड़ेगा भाई। अथवा में मतलब दो क्वेश्चन ही टोटल शामिल किए जा सकते हैं, या तो फिजिक्स या तो एक केमिस्ट्री, दो सब्जेक्ट हो गए, या तो केमिस्ट्री या तो बायो, या तो बायो या तो फिजिक्स, मतलब दो ही सब्जेक्ट शामिल किए जाएंगे। एक साल ऐसा था जिसमें फिजिक्स के बायो के ही दोनों क्वेश्चन दे दिए थे।
तो ये बात की अहमियत आपको समझनी पड़ेगी कि मार्क्स का जो पैटर्न है या मार्क्स जो पूछे जा रहे हैं, दो नंबर के सोलह क्वेश्चन सोलह अंक के पूछे जाएंगे, चार नंबर के बीस अंक के पूछे जाएंगे और आप चौबीस नंबर देख रहे हैं वो आठ नंबर के पूछे जाएंगे, है ना। चौबीस अंक जो है तीन क्वेश्चन आठ नंबर के पूछे जाएंगे और पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन आपको सॉल्व करना होगा, ओवरऑल दो पूछे जाएंगे। ये बात अगर आप जान गए, थोड़ी सी मेरे ख्याल से आपको राहत महसूस हो रही होगी कि हाँ, हम छोटे छोटे बहुत प्रश्न अगर लिखेंगे तो सोलह मिल रहा है, एक बड़ा प्रश्न लिख लेंगे तो पंद्रह मिल जाएगा या पंद्रह में चौदह, तेरह, बारह मिल जाएगा। ठीक, क्या चौबीस नंबर को अप्रोच कर सकते हैं? ये भी कर सकते हैं, लेकिन कब कर सकेंगे? जब हमको सिलेबस मालूम हो, जब सिलेबस में एक एक पहलू को हम समझ सकें कि यहाँ ये वो जोन है जहां से बड़े प्रश्न बनते हैं और ये वो जोन है जहां से छोटे छोटे प्रश्न बहुत सारे बनते हैं। ठीक है, तो आइए अब हम डिस्कस करते हैं सिलेबस को। अब हम देखते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में से सबसे पहले केमिस्ट्री के सिलेबस को। तो केमिस्ट्री के सिलेबस में यहाँ पे देखिए इन बातों को क्या क्या है। तो यहाँ पे ये यूनिट नंबर वन है, पहला यूनिट है जिसमें कि केमिकल इक्विलिब्रियम। तो केमिकल इक्विलिब्रियम से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो आपको सभी टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं। इसमें कि आपका दो नंबर का भी, चार नंबर का, आठ नंबर का आएगा। पंद्रह नंबर के क्वेश्चन अगर दो चीजों को जोड़ के पूछेगा उस केस में बनेगा, तो पंद्रह को मैं यहाँ पे थोड़ा एक्सेप्शनल मानूंगा। तो दो, चार और आठ नंबर के इस टॉपिक से क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिसमें कि आप देखते हैं ये इसका सिलेबस है कि रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन क्या होता है, केमिकल इक्विलिब्रियम क्या होता है, है ना। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है छोटे छोटे क्वेश्चन, देखिए कि यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया को दर को प्रभावित करने वाले कारक, slow and fast chemical reaction क्या होता है। ई वन इस बार पूछ दिया है दो हज़ार इक्कीस के पेपर में कि रासायनिक साम्य यानी chemical equilibrium and equilibrium constant यानी कि साम्य स्थिरांक क्या है। दोनों को प्रभावित करने वाले कारक आप अलग अलग आप उसे जरूर नोट करें। तो यहाँ पे दो, चार और आठ नंबर के क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं। ठीक, अगर दो तीन चीजों को जोड़ के पूछेगा उस केस में पंद्रह नंबर का पूछ सकता है। ठीक है, बात ध्यान रखिएगा। सेकंड टॉपिक आते हैं मेटलर्जी, ये सॉरी मेटल और मेटल और मेटलर्जी एक्चुअल में इसे आप यूनिट टू और थ्री कह सकते हैं, क्योंकि मेटलर्जी अपने आप में कॉपर और आयरन का मेटलर्जी धातु कर्म पूछा जाता है। तो देखिए कि जो आपका यहाँ पे दे दिया हुआ है मेटल, तो मेटल में यहाँ पे दिया हुआ है कि आवर्त सारणी पीरियोडिक टेबल में मेटल की उसका पोजीशन, उसके chemical property sorry physical property, सामान्य गुण दिया हुआ है। कभी भी इसमें क्या है, केमिकल प्रॉपर्टी इसमें शामिल नहीं किया है, सामान्य गुण पूछा है तो सामान्य गुण में हमेशा भौतिक गुण आते हैं। लेकिन आपको कुछ एटलीस्ट जो है दो चार जरूर याद रखें, कब क्या पूछ देगा कोई भरोसा नहीं है। इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि सामान्य गुण यानी फिजिकल प्रॉपर्टी के साथ साथ एटलीस्ट तीन चार क्या है आपकी केमिकल प्रॉपर्टी भी जरूर आप याद रखें, ठीक है, ताकि इस टॉपिक से कभी क्वेश्चन पूछ भी देगा तो आपको नहीं छूटना चाहिए।
अच्छा, जब बात आती है कि केवल मेटल को डील करें तो इसमें दो, चार और आठ नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। लेकिन जब मेटलर्जी की बात की जाएगी तो मेटलर्जी की बात में होगी, अभी देखते हैं उसमें पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो ये बात को ध्यान रखिएगा, मेटल, खनिज और अयस्क में अंतर, ठीक है, ये आपके डिफरेंस में पूछा जा सकता है चार नंबर के में। धातुओं का संक्षारण चार नंबर के में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन जब नीचे बात करते हैं मेटलर्जी को, तो मेटलर्जी में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस पार्ट पर आप सीधा चलते हैं कि ये जो क्वेश्चंस दिख रहा है यहाँ पे, ये जो कंटेंट दिख रहा है यहाँ पे, वो कंटेंट है कि मेटलर्जी। तो मेटलर्जी में ये कंप्लीट पार्ट है दो, एक है या तो कॉपर का या तो आयरन का मेटलर्जी यहाँ पे एग्जाम में पूछा जा सकता है बड़े प्रश्न के हिसाब से। पंद्रह एवं आठ में ही इसे आप रेडी करें, ठीक है। इनके छोटे छोटे जो स्टेप्स होते हैं, छोटे छोटे जो बातें होती हैं कि बीच में प्रगलन क्या है, स्मेल्टिंग क्या है, आपको इसमें पूछा जाएगा। आ, आ, कहना चाहिए आ, जैसे कि आयरन में यूज़ किया जाता है कि आयरन और कॉपर में यूज़ किया जाता है, इसका अप, अप जो है अपचयन और इसका ऑक्सीकरण है ना, रिडक्शन ऑक्सीडेशन से रिलेटेड कुछ स्टेप्स होते हैं, ठीक है। इसमें आपको पूछा जाएगा फफोलेदार तांबा क्या हो सकता है, पूछा जा सकता है। छोटे प्रश्न एक्चुअल में बड़े रेडी करेंगे तो छोटी बातें ऑटोमेटिकली कवर हो जाएंगी, ये बात ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे यहाँ पे उसी का ही पार्ट है, मेटल का पार्ट है, तो मेटल के पार्ट में एलॉयज ये दो चार नंबर में ही पूछे जा सकते हैं, ठीक। नॉन मेटल की बात की करते हैं तो नॉन मेटल के प्रॉपर्टीज के हिसाब से भी दो चार और आठ नंबर के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक। तो दो चार और आठ नंबर के क्वेश्चन बनते हैं, बड़े क्वेश्चन इसमें नहीं बनते। अगर आपको पूछ दिया कि मेटल और नॉन मेटल में डिफरेंस क्या है, तो उस केस में भी आपको उसके फिजिकल प्रॉपर्टी को कंपेयर करो या केमिकल प्रॉपर्टी को कंपेयर करो, तो समथिंग वो भी क्या है चार या आठ नंबर के में पूछे जा सकते हैं, ठीक। तो आप चीज़ों को समझने का प्रयास करिए। अभी तक हमारे पास पंद्रह नंबर के दो ही जोन मिले हैं। पहला केमिकल इक्विलिब्रियम, अगर उसको जॉइंटली दो तीन चीज़ों को मिला के पूछे तो बन सकता है, या फिर दूसरा चांस है कि आपका मेटलर्जी से पूछा जा सकता है, ठीक। ये बात ध्यान रखना, यहीं से ही प्रश्न पंद्रह नंबर के बनते हैं। इसके बाद देखिए, ये जो हमने नॉन मेटल की बात किया था तो ये सभी चीज़ें अभी हमने डिस्कस किया। अब बात करते हैं कि कुछ महत्वपूर्ण कार्बनिक यौगिक। तो कुछ महत्वपूर्ण कार्बनिक यौगिक में आपको यहाँ पे एसिड और अल्कोहल, ये दो चीजें आपको अल्कोहल, ये दो चीजें अच्छे से रेडी करनी है। यहाँ पे क्वेश्चंस बनते हैं दो, चार और आठ नंबर वाले, ठीक है ना। जब इस टॉपिक के अंदर की बातों को समझेंगे तो वहां से वो दो, चार और आठ नंबर के प्रश्न आसानी से आपको समझ में आ जाएंगे, क्योंकि वर्ड लिमिट ही खत्म हो जाती है पंद्रह नंबर के हिसाब से, इसमें नहीं बनेगा, ठीक। अब ये बात फिर से वही चीजें लागू होती है, क्या दो तीन चार सेगमेंट को एक साथ पूछ के पॉइंट वाइज दिया तो उस केस में बड़े बनेंगे, अदरवाइज दो चार और आठ के हिसाब से रेडी करें।
आपको सेमीकंडक्टर सॉरी जो पॉलीमर होता है आपका बहुलक होता है, तो बहुलक वाले टॉपिक में आपका पॉलीथीन, पी वी सी और आपका टेफ्लॉन, ये तीन चीजें हैं। ये भी आप क्या दो, चार और आठ में ही आप इसे रेडी करें। उसके बाद साबुन और अपमार्जक, इसे देखते हैं, इसे भी दो और चार नंबर के हिसाब से रेडी करें, या इवन आप इसमें आठ भी जोड़ दीजिए। ठीक है, तो आपको बड़े प्रश्न कहाँ से दिखे, आपके मेटलर्जी टॉपिक से या फिर केमिकल इक्विलिब्रियम से। बाकी आपको दो, चार और आठ का ध्यान रखना है और ये बातों को आपको समझना है। ठीक, ये था आपका क्या है केमिस्ट्री का सिलेबस। Now move करते हैं हम फिजिक्स के सिलेबस की ओर। तो फिजिक्स के सिलेबस में यहाँ पे दो जगह ऐसी जगह है जहाँ से बड़े प्रश्न बने हैं, तो उन बातों को देखिए। बड़े प्रश्न जो बने हैं आपकी, देखो लाइट, लाइट से रिलेटेड आपके सभी टाइप के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, दो, चार, आठ और पंद्रह। ठीक है, यहाँ से सभी टाइप के प्रश्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिस बात को आपको ध्यान रखना होगा, है ना। लाइट का नेचर दो चार नंबर में आ सकता है, और उसका जो है रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन, परावर्तन, परावर्तन के नियम आपके चार नंबर आठ नंबर में पूछे जा सकते हैं, है ना। ये भी आपके चार और आठ नंबर के में, है ना। समतल अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब रचना भी चार आठ नंबर के में, पंद्रह नंबर के में भी, अगर बहुत सारे एरिया, बहुत सारे लोकेशन के हिसाब से इसमें पूछा जाए। फोकस दूरी, वक्रता त्रिज्या में संबंध आपके आठ नंबर के क्वेश्चंस बन सकते हैं। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। गैसों में विद्युत विसर्जन और ऊर्जा उत्पत्ति का कारण, ये आप परफेक्ट क्वेश्चन है टू, फोर और एट का, टू, फोर और एट का। क्लियर हो गया आप सभी को। अब यहाँ पे थोड़ा आगे स्ट्रेस दीजिए, आगे स्ट्रेस देते हैं तो यहाँ पे एक बात और समझ में आएगी क्या कि ये जो क्वेश्चन, ये जो कंटेंट देख रहे हैं, विद्युत और उसके प्रभाव, विद्युत विभवांतर और ये सब चीजें, ये आपका क्वेश्चन है टू, फोर और एट वाले। विद्युत धारा ओम का नियम, अगेन सेम चीजें टू, फोर, एट वाले। ठीक, तो बड़े क्वेश्चन इस टॉपिक से भी नहीं बन रहे, मतलब आपका सेकंड नंबर आठ नंबर वाला क्वेश्चन इसमें बन रहा है। क्योंकि ये पेपर फोर का पार्ट थ्री है, पार्ट वन है, और पार्ट वन और पार्ट थ्री में कभी भी दस नंबर नहीं पूछे जाते, इसलिए टू, फोर, एट को ही आपको इसमें फॉलो करना है। ठीक है, ये बहुत छोटे छोटे प्रश्न होते हैं। प्रतिरोधों का संयोजन आंकिक प्रश्न, ये भी क्या है, दो और चार नंबर के जनरली पूछे जाएंगे। ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव, ऊष्मीय उपयोगिता, सेम चीजें हैं दो, चार और आठ। ठीक, अब इसमें आप सब पे दो, चार, आठ कह रहे हैं तो बड़ा क्वेश्चन कहाँ बनेगा, आ रहे हैं उस पर। ठीक है, यहाँ पे एक पार्ट को देखिए, ये पार्ट आप देख रहे हैं, that is विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव हमने देखा, तो ऊष्मीय प्रभाव, उसके बाद विद्युत ऊर्जा, विद्युत व्यय की गणना, इसमें आपके क्वेश्चंस बनते हैं, वो बनते हैं दो, चार और आठ। ठीक, आठ के चांसेस मिनिमम है, तो चाहो तो आप इसे काट भी सकते हो, है ना। ऊर्जा व्यय वाली है तो दो और चार नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। हाँ, छोटे छोटे न्यूमेरिकल दे दिया गया, लेकिन सब अपना सेपरेट सेपरेट होगा, है ना। तीन चीजें कलेक्ट कर कैलकुलेट करना है, इसमें पावर भी कलेक्ट करना है, उसमें ऊर्जा व्यय की गणना भी करनी है, उसमें हो सकता है कि आपको रेजिस्टेंस भी निकालना, बहुत सारी बातें निकालनी होगी। उस केस में वो आठ नंबर बनेगा, अदरवाइज दो और चार नंबर ही बनेगा, है ना। सावधानी के हिसाब से भी आप दो और चार के हिसाब से रखेंगे। This is very important topic again कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ये एक ऐसा टॉपिक है जहां पे पंद्रह भी बन सकते हैं, आठ भी बन सकते हैं, चार भी बन सकते हैं, दो भी बन सकते हैं। ठीक है, सोलर सेल आपके बड़े क्वेश्चन में पूछा आठ में, फोटोवोल्टिक जो है इफेक्ट, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी आपको बड़े क्वेश्चन में पूछा है, तो पंद्रह नंबर का भी बनता है, आठ नंबर का भी बनता है, दो नंबर का भी बनता है। पी एन जंक्शन वगैरह जो है आप दो और चार के हिसाब से, है ना, आप याद रखें। इन केस कभी जोड़ के पूछा तो आपको आठ मार्क्स में पूछेगा। ये जोड़ के पूछा है, मैं बार बार कह रहा हूँ क्या है, हम पेपर एनालिसिस में उसे देख लेंगे, है ना, जो पूछा है। ठीक है, तो this is the about the physics syllabus. Now आप बायो के सिलेबस जाते हैं, तो बायो के सिलेबस को अगर देखें तो ये दो सेगमेंट में डिवाइड है, क्या ये बॉटनी है और क्या ये जूलॉजी है। तो जूलॉजी के क्या है देखते हैं, छह सिस्टम है हमारी ह्यूमन बॉडी के, दस सिस्टम में छह सिस्टम इसमें आ, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं आपके मेंस के सिलेबस में। एक देख रहे हैं कि रेस्पिरेटरी सिस्टम, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम से आपको पंद्रह भी बनेगा, आठ भी बनेगा, दो चार तो बनता ही बनता है। ठीक है, तो बड़े क्वेश्चन आप देखिए, आप जोन समझते चलिएगा। पंद्रह नंबर वाले ये मिल गए। रेस्पिरेशन वाले में अगर देखते हैं तो जिसमें कि आपका एरोबिक और एनारोबिक रेस्पिरेशन, ऑक्सी और अनाक्सी श्वसन वाले जो टॉपिक होते हैं, इस टॉपिक में आपको एक्चुअल में देखा जाए ये चार नंबर का और सेपरेट पूछा तो दो नंबर का। इंडिविजुअली ऑक्सी एरोबिक रेस्पिरेशन क्या है, दो मार्क्स का, या एनारोबिक है तो दो मार्क्स का, दोनों को पूछ दिया, कंपैरिजन पूछ दिया फोर मार्क्स का। लेकिन जब मनुष्य का श्वसन तंत्र, फेफड़ा कैसे काम करता है, कैसे वो सब चलेगा, तो ये आठ मार्क्स का बनता है। ठीक है, इवन इससे पंद्रह भी संभावित है। ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। तो पहला यूनिट में भी बड़े क्वेश्चन, सेकंड यूनिट में भी बड़े क्वेश्चन। अब बात आती है तीसरा कि ह्यूमन बॉडी में आप देखते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, ये देखिए आपका क्या है, आपका ये है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम, दो सिस्टम हो गए बॉडी के। तीसरे सिस्टम है आपका सर्कुलेटरी सिस्टम। तो सर्कुलेटरी सिस्टम की जब हम बात करेंगे तो रुधिर की संरचना, आपका जो है ब्लड का जो स्ट्रक्चर है, तो ब्लड का स्ट्रक्चर में आप दो, चार और आठ नंबर के, या ब्लड क्लॉटिंग का प्रोसेस समझाइए, वो चार नंबर या आठ नंबर के हिसाब से पूछे जाएंगे।
तो ये बात आपको अहमियत इसकी समझनी होगी। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे हार्ट का फंक्शन। तो हार्ट का जो फंक्शन देख रहे हैं ये वाला, ये हार्ट का फंक्शन आप इसे इस प्रकार ले लें। हार्ट का फंक्शन आपको बड़े प्रश्न में पूछा जाता है, ठीक है। इसे आप हमेशा पंद्रह नंबर और आठ नंबर के हिसाब से रेडी रखें। पंद्रह बनाएंगे तो आठ आसानी से कंसाइज छोटा कर सकते हैं, लेकिन आठ को पंद्रह बनाने में आपको दिक्कत हो सकती है। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि आपका ये प्रश्न जो है आपको बड़े लेवल, देखिए प्राथमिक ज्ञान लिखा है लेकिन उसने पूछ दिया है बड़े प्रश्न में, तो आठ और पंद्रह के हिसाब से हमेशा रेडी रखना, ठीक है। इसके मैकेनिज्म, इसकी संरचना सब क्या है, आप अल्टीमेटली पंद्रह नंबर के हिसाब से कंटेंट है, ठीक। तो हमारे पास क्या है, ये चौथा सिस्टम आ गया, ठीक है। चौथा सिस्टम I guess digestion जो है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, उसके बाद सर्कुलेटरी सिस्टम, उसके बाद चौथा आएगा कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन जो कि आपका हार्मोनल सिस्टम है, वो चौथा है हमारा, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आपका बायोलॉजी के सिलेबस में ह्यूमन बॉडी का चौथा सिस्टम, चौथा सिस्टम है यहाँ पे देखिए ये है आपका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में यहाँ पे आप देखते हैं ये पूरा आपका हार्मोनल पार्ट है, ठीक है। और उसके बाद देखते हैं तो चौथा हमारा देखते हैं कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन या नियंत्रण एवं समन्वय, ये एक्चुअल में कौन सा है, ये आपका ब्रेन से रिलेटेड है। उसके बाद जो है आता है ये अंत एंडोक्राइन ग्लैंड है, ग्लैंड है, ये हमारा फिफ्थ सिस्टम आता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि nervous system, central nervous system के दो भाग होते हैं, एक होता है ब्रेन, दूसरा होता है स्पाइनल कॉर्ड। ये दोनों ही दोनों क्वेश्चन आपको पंद्रह मार्क्स के हिसाब से रेडी रखना है, ठीक। वैसे आपका आप देख रहे हैं कि ये यही पार्ट जो मैं बता रहा था, ये दोनों आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो क्या इसमें पंद्रह ही इंपॉर्टेंट है? नहीं, इसमें दो चार भी इंपॉर्टेंट है, है ना। दो चार आठ मतलब सभी ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चंस इस टॉपिक से बनते हैं, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं जंतुओं में समन्वय। तो कभी भी आप यहाँ पे एंडोक्राइन ग्लैंड में आप याद रखना सेपरेट पूछा, अलग से कोई हार्मोन या कोई सिस्टम पूछा एंडोक्राइन ग्लैंड का तो पंद्रह में नहीं पूछेगा। ये जनरली फेवरेट होते हैं टू, फोर और एट के लिए। अगर आपको पूछा दिया पूछ दिया है कि कंप्लीटली ह्यूमन बॉडी में पांच ऐसे ग्लैंड के नाम और उनके फंक्शन और उससे रिलेटेड हार्मोन्स को लिखिए, उस केस में वो बड़े प्रश्न बनेंगे। तो आप छोटे छोटे रेडी किए होंगे तो उसी को ही तो शामिल करके बड़ा बनना है, ठीक है। तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर सभी ह्यूमन बॉडी के हार्मोन्स एंडोक्राइन ग्लैंड क्लियर है तो उसमें बड़े भी बन जाएंगे, छोटे भी बन जाएंगे। ट्रेंड जो देखा गया पिछले वर्षों के पेपर में दो, चार और आठ वाले आए हैं इसमें, ठीक है। ह्यूमन बॉडी का फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है आपकी जो प्रजनन प्रक्रिया है ये आपको आठ आठ नंबर और यहाँ पे पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेगा और दो चार तो मिलना ही मिलना है। ठीक ठीक, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो हालांकि इस बात पर भी हम यहाँ फोकस किया गया है सामान्य जानकारी, लेकिन आपकी ह्यूमन बॉडी में आप देखते हैं कि जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं, तो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के आ, उसमें क्या स्ट्रक्चर कैसा होता है, कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं और उससे रिलेटेड उनके फंक्शंस क्या होते हैं, है ना, ये सबको एक साथ पूछ देगा तो उस केस में फिफ्टीन है। देखो ये जनरल इंफॉर्मेशन जरूर लिखा है, लेकिन हार्ट हार्ट का फंक्शन में भी ऐसे ही लिखा था, लेकिन उसने पूछा है बड़े प्रश्न में, तो आपको इसको भी टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना है कि इससे नहीं पूछेगा। तो छह ह्यूमन बॉडी के सिस्टम और बहुत काम के सिस्टम, बड़े प्रश्न सब यहीं पे दिख रहे हैं। अब बात आती है बॉटनी की, तो इस बॉडी आपके बायो का ही बॉटनी पार्ट है। तो बॉटनी में आप देख रहे हैं कि छोटे प्रश्न जो बनते हैं, तो बॉटनी में आप देख रहे हैं कि छोटे प्रश्न ज्यादा बनते हैं। तो ये जो आ, परिवहन है ये पहला सिस्टम होता है सर्कुलेट ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, जिसमें कि आपको ट्रांसपोर्टेशन में आपको जाइलम, फ्लोएम, है ना, ट्रांसपिरेशन, ये वाष्पोत्सर्जन, ये सभी बातों को लिखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, ये टॉपिक है टू, फोर और एट के हिसाब से बेस्ट, ठीक। फोटोसिंथेसिस है, ये पूछा जाता है फिफ्टीन के हिसाब से बेस्ट, ठीक है, जिसमें कि लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन के बारे में पूछा जा सकता है। एक बात ध्यान रखिएगा, जिसमें कि फिफ्टीन बन रहा है तो वो टॉपिक आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि दो चार तो सभी जगह बनेगा, कब कौन सा पोर्शन उठा के दे देगा आप नहीं जान सकते, लेकिन पूरा प्रोसीजर जब आपने पढ़ा है तो वो दो चार नंबर के क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, क्योंकि आपने टॉपिक को बढ़िया से पढ़ा है। ठीक, ये बात क्लियर हो गया। उसके बाद बात करते हैं तो ये फोटोसिंथेसिस को कैसे समझेंगे, two four eight and fifteen, ठीक है, सभी टाइप के, ऑल टाइप के क्वेश्चंस, ठीक। अब बात आती है कि पौधों में समन्वय, ये एक ऐसा टॉपिक है जो अभी भी अभी से कह सकते हैं दो और चार ही बनेगा, ठीक है, अभी भी पंद्रह नंबर के क्वेश्चन नहीं बनते, है ना। पौधों में प्रजनन वृद्धि वाला, तो ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से आपको सबसे इंपॉर्टेंट ये जो वर्डिंग दिख रहा है ना, अलैंगिक प्रजनन, विखंडन, मुकुलन, पुनरुद्भवन, है ना, बर्डिंग, आपके रीजनरेशन, ये सब जो दिख रहे हैं ना, ये आपके लिए एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये छोटे छोटे प्रश्न का फेवरेट है, है ना, उसके लिए फेवरेट है, तो आप तो इसे पहले से रेडी करके रख लीजिए, सीधा आप लिख के आएंगे। तो फीजन हो, बर्डिंग हो, चाहे रीजनरेशन हो, ये टॉपिक आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक भी एक ऐसा टॉपिक है जब आपकी बात होती है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या लैंगिक प्रजनन पौधों में पूछा जाए तो आप उसे पंद्रह या फिर आठ के हिसाब से रेडी रखें। तो टू फोर तो मिल ही रहा है, मतलब ये भी क्या हो जाएगा, ऑल टाइप का हो जाएगा, ऑल टाइप ऑफ क्वेश्चंस इसमें बनेंगे। क्लियर हो गया आप सभी को? तो ये आप इस बात को थोड़ा सा स्ट्रेस देना पड़ेगा, अगर इतनी बातों को आप जानेंगे तो ये आपके लिए बड़े काम की चीज है। आगे बढ़ते हैं।
अंतिम पार्ट है, है ना, ये लास्ट स्लाइड है देखिए सिलेबस का। तो सिलेबस के लास्ट पॉइंट में आप कुछ और महत्वपूर्ण बातें देख रहे हैं कि इसमें जो वर्धी प्रजनन, वेजिटे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, इसमें आप जो लेयरिंग, गुटी लगाना, ये ग्राफ्टिंग करना, कलम लगाना, ये सब जो है आपके आ, कौन से पार्ट होते हैं आपके अलैंगिक जनन, जो मैंने बताया कि ये टू फोर के हिसाब से बेस्ट क्वेश्चन होते हैं। जब लैंगिक प्रजनन की बात आती है तो ये वो पार्ट है जिसमें कि पुष्प की संरचना, प्रजनन प्रक्रिया कंप्लीट है, ये आपको पंद्रह के हिसाब से रेडी रखना है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। अब बात आती है, ये वही पार्ट है, वो सब ये सब चीजें आ जाएंगी। सेपरेट पूछा तो दो चार नंबर में पूछा, और एक साथ पूछा बड़े क्वेश्चन में पूछा तो आपको पंद्रह में पूछेगा। अब आपकी बात आती है जेनेटिक्स एंड उसके जेनेटिक्स में उसमें देखते हैं आ, उसमें जो वेरिएशंस आती हैं, भिन्नताएं आती हैं, और जेनेटिक्स के जो लॉ आते हैं, है न्यू मेंडल्स के जेनेटिक्स के जो तीन नियम हैं, ठीक है। तो ये जो मेंडल्स के लॉ हैं तीन हैं, ये याद रखना। कहीं भी, भी देखिए यहाँ पे लिखा, आपको एग्जाम का ट्रेंड समझना होगा कि मेंडल्स लॉ अलग से कहीं सिलेबस में लिखा नहीं है, लेकिन आनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स की बात करेंगे तो वहां मेंडल साहब तो आएंगे ही आएंगे, क्योंकि वो फादर ऑफ जेनेटिक्स हैं। तो उनके जो तीन लॉ हैं, ये तीन लॉ को आपको आठ मार्क्स के हिसाब से रेडी करके रखना है। जो पहले भी मैंने बताया एस सी ई आर टी किताब में हो सकता है ना मिले, केवल नाम दिखे, ठीक, लेकिन उसमें आपको मोनोहाइब्रिड क्रॉस और डाई हाइब्रिड क्रॉस दोनों आपको करने आना चाहिए, क्योंकि वो समय की मांग है, कभी भी पूछा जा सकता है। Monohybrid cross, di hybrid cross, एक संकर क्रॉस, एक संकर जो है आपका क्रॉस करना है और द्विसंकर क्रॉस करना है, ये बात ध्यान रखिएगा। डी एन ए का स्ट्रक्चर है ना, डी एन ए का स्ट्रक्चर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो आपका डी एन ए हो गया, मेंडल्स लॉ हो गए, इसमें म्यूटेशन हो गया, जीन क्या है, मतलब सभी छोटी छोटी बातें, मतलब ये टॉपिक को भी आप ऑल के सेगमेंट में लेंगे। बड़े क्वेश्चंस पूछा तो डी एन ए का प्रारंभिक जानकारी दिया है, लेकिन डी एन ए का स्ट्रक्चर बताइए, डी एन ए का पूरा डिटेल एनालिसिस करिए, डिटेल चीजें लिखिए, तो आपको उस केस में यहाँ पे प्रॉब्लम होगी। इसलिए डी एन ए बहुत डिफिकल्ट टॉपिक है नहीं, है ना, एक बार स्ट्रक्चर समझने में बस समय लगेगा, उसमें उसमें कुछ खास छुपा नहीं है। आपको नाइट्रोजनस बेस से लेके सभी चीजें उसमें लिखनी होती है, कौन किसके साथ पेयरिंग करता है, ए टी सी जी वाला जो है इसको अच्छे से आप समझ लीजिएगा। और पेयरिंग करना होता है, पेयरिंग करना बहुत डिफिकल्ट काम नहीं होता, क्रॉस करना भी डिफिकल्ट काम नहीं होता। दो चीज़ों के बीच क्रॉस करेंगे क्या बनेगा, उसमें जीनोटाइप फिनोटाइप का जो चीज़ें हैं वो दो चार नंबर के में क्वेश्चन पूछते हैं, है ना। तो इन बातों को, ये सिलेबस की बातों को समझना है। जहां जिस टॉपिक में ऑल लिखा है या जहां सभी टाइप के क्वेश्चन दो चार और आठ और पंद्रह बन रहे हैं, इस टॉपिक को आपको ज़्यादा स्ट्रेस देना है, ठीक है। बाकी आपको ओवरऑल सिलेबस पर फोकस करना है। अगर ज़्यादा मार्क्स पाने का आपका टारगेट है आपको अस्सी नब्बे परसेंट स्कोर करना है, तो सिलेबस की कोई भी चीज़ों को छोड़नी नहीं है, अच्छे से पढ़ना है। आप जो है कोई भी किताब से पढ़ें, रेलेवेंट किताबों से आपको ऐसा कंटेंट को कवर करना है। ठीक, ये बात क्लियर हो गया आप सभी को? ठीक है, तो अब ये सिलेबस का पार्ट कवर हो गया। चलिए आगे हम देखते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं कि अंक के अनुसार उत्तर कैसे लिखें, how to the right answer according to the marks. ठीक, तो यहाँ पे आपके सामने है तीन सब्जेक्ट, एक है फिजिक्स, दूसरा है केमिस्ट्री, तीसरा है बायोलॉजी। तीनों ही सब्जेक्ट में आपको एक बात को ध्यान रखना होगा, क्योंकि तीनों में क्वेश्चंस तो सेम आएंगे कि दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो अब यहाँ पे बात आती है कि इसमें मान लो छोटे प्रश्न हैं और बड़े प्रश्न हैं, तो किन बातों को आपको ध्यान रखना होगा। तो किन बातों को ध्यान रखना होगा, तो सबसे पहले आप नीचे से स्टार्ट करें बायोलॉजी से। तो बायोलॉजी से जैसे ही हम बात करते हैं, जहां पे भी जरूरत है आप आरेख या फिर कह सकते हैं डायग्राम का जरूर उपयोग करें, आरेख या चित्र या डायग्राम का जरूर उपयोग करें। दूसरा, आप इसमें फ्लो चार्ट का जरूर उपयोग करें। फ्लो चार्ट भी इंपॉर्टेंट होता है, है ना। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? जैसे कि आप हार्ट का फंक्शन लिख रहे हैं, तो हार्ट कहां से ब्लड ऑक्सीजनेटेड वाला फ्लो होता है और कहां से किस पाथवे को फॉलो करते हुए वो आगे निकलता है, कहां से डीऑक्सीजनेटेड निकलता है। अगर आपको आंसर राइटिंग में इसे आप अगर वर्ड लिमिट अलाउ कर रहा है तो डेफिनेटली आपको इसका फ्लो चार्ट बनाना चाहिए। ठीक, इसका आरेख या चित्र तो आप बनाएंगे ही बनाएंगे, क्योंकि हार्ट का जो फंक्शन अभी जैसे प्रीवियस इसके पेपर में अगर देखें तो बड़े क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स में पूछा गया है। ठीक, तो बड़े क्वेश्चन की नीड ये होती है कि वो आपको डायग्राम की भी नीड होती है उसमें, और दूसरा फ्लो चार्ट की भी नीड होती है। अब ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि सभी बड़े क्वेश्चन में आपका डायग्राम बने, लेकिन फ्लो चार्ट तो आपकी क्रिएटिविटी है, आप कुछ भी बना सकते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे इन बातों पर ध्यान रखना होगा। तीसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपना चित्र क्या है स्पष्ट बनाएं या अपना फ्लो चार्ट स्पष्ट बनाएं। ये सभी बातों पर लागू होता है। आपका आंसर राइटिंग है ना एकदम सरल, सरस, प्रवाहमयी होनी चाहिए, या कह सकते हैं कि ऐसे शब्दावली का उपयोग करें जो साइंस से रिलेटेड है। अनवांटेड, अननेसेसरी और बिल्कुल एक सामान्य भाषा जो नॉर्मल किसी नॉन साइंस सब्जेक्ट में यूज की जाती है, प्रयास करें कि आप विज्ञान के शब्दावली का प्रयोग करें। अब एक बात आती है, क्या हम किसी भी, मान लो फोटोसिंथेसिस पूछ दिया, क्या हम रटे रटाए वो डेफिनेशन को ही लिखें? ऐसा कोई जरूरी नहीं है। याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये साइंस है। साइंस में आप टेक्निकल शब्दों का, उन शब्दावली का प्रयोग करें, आप अपनी भाषा सरल रखें। कोई ऐसा आवश्यक नहीं कि भारी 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 भरकम वर्ड यूज करें, लेकिन आपका नियम या सिद्धांत या वो जो कंसेप्ट लिख रहे हैं वो सही लिखा होना चाहिए।
साइंस में वैल्यू एडिशन किन बातों से होता है, आपका प्रश्न में ज्यादा वजन कब बढ़ता है, उत्तर में कब ज्यादा आ, कहना चाहिए प्रभावशाली बनता है, तो आपका उत्तर प्रभावशाली बनता है फ्लो चार्ट से, आपके डायग्राम से, इवन अच्छे साइंस के शब्दों से, और उनमें से भी सबसे बड़ी बात कि आप अपना उत्तर सही लिखे हैं कि नहीं, ये तो पहले आप डिसाइड करिए, ठीक है। तो उसके आधार पर आपको इसमें मार्क्स मिलते हैं। आप अगर अपने शब्दों में भी उसे सही तरीके से उस कंसेप्ट को रिप्रेजेंट किए हैं, आपके मार्क्स बिल्कुल नहीं कटेंगे। ये साइंस में इस बात को ध्यान दिया जाता है, तवज्जो दी जाती है, कंसेप्ट सही लिखें, उन फैक्ट को सही लिखें, आंकड़ों को सही लिखें, if needed flow chart बनाएं, if needed आप चित्र बनाएं, उसके आधार पर इसका वैल्यू एडिशन होता है। एक वैल्यू एडिशन ऐसा होता है कि अगर आपको कोई भी कंसेप्ट आपको पता है तो उससे रिलेटेड कोई साइंटिस्ट का नाम, जिनका वो क्या है इन्वेंशन है या जिनका वो डिस्कवरी है, ठीक है, जिनकी खोज है या जिनका आविष्कार है या जिनके दिए गए सिद्धांत या नियम है, उसको उन बातों को तवज्जो दीजिए, रादर देन कि आप अनवांटेड चीजें और आपका स्पेस भर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात को ध्यान रखना होगा, क्योंकि it is similar like that कि आप एक अच्छा प्रश्न वहां पे प्रश्न का उत्तर सही तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आपके मार्क्स मिनिमम कटेंगे या नहीं कटेंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना होगा। अच्छा, यहाँ पे आपको जब यहाँ पे वर्ड या शब्द सीमा दी गई है, जैसे कि आपको ध्यान रखना है, एक क्वेश्चन आया था, मुझे याद आ रहा है, दो हज़ार उन्नीस का पेपर है शायद, जिसमें कि आपको पूछा था फ्लावर या कह सकते हैं पुष्प की संरचना को लिखिए। छोटे क्वेश्चन में आया था, दो नंबर, वो चार नंबर में पूछा जा सकता है। अब उसकी उस पुष्प की यानी फ्लावर की स्ट्रक्चर को बनाना है। अब उसमें बहुत सारा टाइम जाया करने के बजाय आप उसे लिखिए सरल तरीके से। आप एक फ्लावर के कितने पार्ट हो सकते हैं, कितने पार्ट हो सकते हैं, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम और गाइनोसियम, बाह्य दलपुंज, दलपुंज और यहाँ पुमंग और जायंग, चार पार्ट होते हैं। सबका एक एक यूनिट क्या होता है, सबका यूनिट या इकाई क्या होता है, है ना। यहाँ पे कह सकते हैं कैलिक्स के, कैलिक्स का जो होता है आपको पता है कि बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज का एकक या यूनिट जिसे हम कहते हैं उसका नाम है, है ना, सेपल। और उसके बाद कोरोला, कोरोला का यूनिट का नाम है पेटल। तो सेपल, पेटल, उसके बाद एंड्रोसियम का क्या है आप देखते हैं, androecium, gynoecium, stamen, carpel, stamen, carpel, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इसे कह, कहना चाहें तो सेपल, पेटल, तो बाह्य दल, दल, पुंग, है ना, आप देखते हैं पुमंग, जायांग, इस टाइप से वर्डिंग यूज की जाते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि इनके जो यूनिट होते हैं उन यूनिट के आधार पर आपको आपको मान लो ये चार नंबर में पूछ देता या टू नंबर में भी जैसे पूछा है, ये उसके आपके फ्लावर के पार्ट का नाम है, उनके भागों के नाम है, ये उनकी इकाई का नाम है। कैलिक्स, कलोरा, एंडोसियम, गाइनोसियम या फिर सेपल, पेटल, स्टेमन, कार्पेल। तो ये इस प्रकार आप देख रहे हैं कि एक प्रकार का एक सबसे प्रभावशाली चीजें आपने लिख दिया। अगर वो पेपर की उस क्वेश्चन की डिमांड होती वो फोर नंबर में आता तो टू मार्क्स में तो थर्टी वर्ड में आपको लिखना है, थर्टी वर्ड में लिखना है तो आपको रिलेटेड आप इन शब्दों का प्रयोग करते किसी भी पुष्प में क्या है, चार भाग होते हैं, चार भाग में ये भाग है, उसकी इकाई को ये कहते हैं, और उसमें से आपको पता है कि एंडोसियम गाइनोसियम क्या है, उसका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, उसका जनन अंग है, है ना। ये बात को आप लिख सकते हैं। अकॉर्डिंगली आपको मैं बताने का ये प्रयास कर रहा हूं फ्रेंड्स कि आप इनके टर्मिनोलॉजी, इनके शब्दावली का तो उपयोग करें, उसे लिखिए, सरल शब्दों में लिखिए, जैसे लिखें लेकिन स्पष्ट लिखें, कोई भी बहुत ज्यादा आ, कहना चाहिए कंफ्यूजिंग सा मत लिखें। अगर नहीं पता है तो आपको नहीं लिखना चाहिए, ठीक है। बिल्कुल इसमें वो फेकोलॉजी टाइप का या कुछ भी अनवांटेड चीजें ना लिखें, क्योंकि वो ये साइंस का पेपर है, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर हो गई। तो यहाँ पे if needed प्रश्न के हिसाब से ये लिखें। अब बात करते हैं फिजिक्स या बात करते हैं केमिस्ट्री को। चलो केमिस्ट्री में सबसे इंपॉर्टेंट क्या बात होती है, इसमें इंपॉर्टेंट होता है इसकी नीड है समीकरण या इक्वेशन, है ना, समीकरण। अब आप बात करेंगे कि क्या ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री या फिजिकल केमिस्ट्री, कहाँ पे आप लिखें, भाई सभी में आप इक्वेशन लिख सकते हो। फिजिकल केमिस्ट्री में भी हम क्या देखते हैं, केमिकल इक्विलिब्रियम में हम क्या लिखते हैं, रासायनिक साम्य में, ठीक है, ए और बी मिलके वो बना रहा है, डिसएसोसिएशन हो रहा है, अभिक्रिया हो रही है, है ना, उसमें सी और डी बन रहा है, तो उसे भी उसे इक्वेशन ही कहेंगे। आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पूरा मेटलर्जी का पार्ट आता है, धातु कर्म का आता है, बड़े प्रश्न में पूछा जाता है। बिना मेटलर्जी को तो इक्वेशन, बिना इक्वेशन लिखे मेटलर्जी से आपको मार्क्स मिल ही नहीं सकते, क्योंकि वो बहुत सारी बातें होती है, उसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है। ऑक्सीकरण अपचयन जब नहीं कराएंगे रिएक्शन में तो कैसी बात, मतलब आपका प्रश्न तो आप केवल तथ्य लिखेंगे तो उसमें सफिशिएंट नहीं है। तो इक्वेशन को कभी नहीं भूलना है, तीनों जगह इक्वेशन आता है, याद रखना, ठीक। अब बात आती है इसमें जनरली इसमें भी चित्र की जरूरत पड़ती है, लेकिन बहुत कम जरूरत पड़ती है, है ना, बहुत कम जरूरत पड़ती है। मेटलर्जी में आपकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना है। और इसमें भी आपके जो है उत्तर स्पष्ट होने चाहिए, क्लियर होना चाहिए, जो पूछा है उसको लिखिए, ना कि इधर उधर की बातों को, क्योंकि वर्ड लिमिट के साथ भी तो आपको न्याय करना है, दिए गए स्पेस में ही तो सभी चीजें लिखनी है। फिर ऐसा होता है हम सब जब लिखने चलते हैं पेपर में, एक्चुअल एग्जाम में जब लिखने जाते हैं तो वहां पे आपने भी फील किया होगा जिन्होंने मेंस दिया होगा, तो उसमें एक बात को जो आती है कि आपके स्पेस कम पड़ जाते हैं, स्पेस कम पड़ जाते हैं। आप जान रहे हैं आंसर, आप आंसर जान रहे हैं, फिर भी स्पेस की कमी के कारण उसको जो है उस प्रश्न के साथ जस्टिफाई नहीं कर पाए, न्याय नहीं कर पाए। तो पहले थोड़ा इस बात को अहमियत देनी पड़ेगी कि आप उस प्रश्न में जो पूछा है उसके अनुसार तो उत्तर लिखें। उसके बाद आप वैल्यू एडिशन पार्ट हमेशा लास्ट का होता है या तो एकदम शुरुआत का होता है। शुरुआत में किसका डिस्कवरी, इन्वेंशन या किससे रिलेटेड है, कौन से साइंटिस्ट हैं, क्या रिलेशन है, है ना, या कुछ उसकी खास बात क्या है, अकॉर्डिंगली वो लिख सकते हैं। और लास्ट में अगर जगह अलाउ कर रहा है तो लास्ट में आप एक थोड़ा स्पेस बना के साइकोलॉजी के चलिएगा कि कुछ इसका तो वैल्यू एडिशन करना होगा। ये अलग से कोई टाइम नहीं मिलता, लिखने के दौरान आप लिख भी रहे हैं और आपका दिमाग चल भी रहा है, तब ये हो पाता है। अलग से आपको समय नहीं मिलता, आपका समय तो शॉर्टेज भी हो सकता है। ठीक, तो ये बातों को ध्यान रखना है। फिजिक्स में किन बातों को ध्यान रखना है? फिजिक्स में इन बातों को ध्यान रखें कि इसमें भी आपको देखना होगा, बहुत जगह जो है कुछ फॉर्मूला आता है, कुछ सूत्र वगैरह आते हैं, है ना, ये सूत्र इसमें भी आएगा, समीकरण एवं सूत्र लिख लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे भी आपका ये फॉर्मूला वगैरह आएगा। यहाँ पे भी आपके कुछ जगह ऐसा हो सकता है कि आपको फ्लो चार्ट बनाना पड़े, तो फ्लो चार्ट का भी आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है। ठीक है, किसी भी पेपर में अगर आप साइड में थोड़ा सा एक कॉर्नर ही तो निकालना है, एक छोटा सा स्पेस ही तो निकालना है, अगर ये करते हैं तो आपका पेपर के साथ साथ देखो चेक करने वाले आपके पेपर को पेपर को यहाँ पे देखेंगे, चेक कर रहे हैं, उनका स्टेट ऑफ माइंड आप कह सकते हो, उनके स्टेट ऑफ माइंड को ही तो बदलना है, है ना। मान लो वो बहुत अच्छी मुद्रा में है, पेपर चेक कर रहे हैं, मार्क्स आपको दिए जा रहे हैं, और दूसरा केस है कि वो एक काफ़ी सारे पेपर चेक कर चुके हैं और पेपर चेक करने के दौरान हो सकता है वो लाइक उनका साइकोलॉजिकल लाइक अवस्था क्या होगा, लेकिन जब कुछ चीज़ें आप इस प्रकार अट्रैक्टिव सा कोई बॉक्स, कोई फ्लो चार्ट या कुछ चीज़ें ला ले, ले आते हैं तो थोड़ा सा डेविएशन जरूर दिखेगा उनके आंसर चेकिंग के पैटर्न में। ये ऐसा मैं कोई आश्वस्त होके नहीं कह रहा हूं, लेकिन ऐसा मैं मान सकता हूं कि अगर आपने प्रेजेंटेशन सही दिया है तो सामने वाले आपसे प्रभावित होंगे ही, और आप वही वैसे के वैसे जो नॉर्मली लिखते हैं, लिखे आ रहे हैं लिखे आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कोई ऐसी बातें हो सकती है कि आपको आ, जो एवरेज मार्क्स दिया जा रहा है तो आप भी उस एवरेज का पार्ट बन जाए। ठीक है, अल्टीमेटली अनटिल अनलेस एक ही मैटर करता है, प्रश्न जो पूछा है उसका सही रिप्रेजेंटेशन करे और उसमें फैक्ट और डेफिनेशन वगैरह सही लिखें। बाकी साइकोलॉजिकल पार्ट हमारे बस की बात नहीं है, हम अपना प्रेजेंटेशन बेहतर करने का प्रयास करें। ठीक, तो यहाँ पे इस बात पर हमको फोकस करना होगा।
कोई भी डेफिनेशन को स्पष्ट लिखें, if required आप फ्लो चार्ट बनाएं, if required आप इमेज चित्र बनाएं, डायग्राम बनाएं, if required आप इक्वेशन लिखें, if required आपको यहाँ पे सभी वैल्यू एडिशन वाले पॉइंट्स लिखें। I hope इतनी सारी बातें सफिशिएंट है। आप लिखिए तो एक बार सही लिख के यहाँ जब सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद उन पॉइंट्स पर भी हम गौर करेंगे जो आपने इस आंसर राइटिंग में नहीं फॉलो किया है। ऐसे पास्ट ईयर की बहुत सारे स्टूडेंट हैं, मैंने भी कई सारे सैकड़ों स्टूडेंट के पेपर्स चेक किए हैं, उनमें से कई सारे सेलेक्टेड हैं। उनको जो सजेशन दिया गया था उन सजेशन को उन्होंने फॉलो किया, उन्होंने शुरुआती मिस्टेक किया, लेकिन जब उनको फीडबैक दिया गया उन्होंने इंप्रूवमेंट किया, फाइनली वो ऑफिसर्स हैं या फाइनली वो सेलेक्टेड है। ठीक है, इस बात पर आपको ध्यान देना होगा। ठीक है, चले आगे बात करें। तो आगे जब बात करते हैं कि आपके अंक के हिसाब से कैसे आंसर लिखें, तो ये है वो कंटेंट, ये वो महत्वपूर्ण घटक है जिसको आपको शामिल करना होगा। कोई भी साइंस के कोई भी प्रश्न में आप चाहें तो आर फ्लो चार्ट बना सकते हैं। छोटे मार्क्स में आप अवॉइड करें क्योंकि छोटे मार्क्स के हिसाब से आपको वर्ड लिमिट कम पड़ जाती है। अब बात होती, क्योंकि वो आपकी क्रिएटिविटी का पार्ट है। अब एक बात समझिए कि एक बात ये समझना है कि जब हमारे पास जो दिया हुआ है दो नंबर के प्रश्न, उसका शब्द सीमा तीस वर्ड होता है। दूसरे चार मार्क्स की जो वर्ड लिमिट होती है वो कितनी होती है, साठ वर्ड होती है। आठ मार्क्स की जो होती है आपकी हंड्रेड वर्ड होती है और एक सौ पचहत्तर होता है आपका पंद्रह मार्क्स का। तो एक लाइन में आप दस वर्ड मान के चलिए तो एक सौ पचहत्तर के हिसाब से अट्ठारह लाइन मान लीजिए, ठीक। तो वैसे आप तीस वर्ड के हिसाब से तीस तीन लाइन मान लीजिए। आप इतने में अपने शब्दों को पिरो के लिखना है अकॉर्डिंगली आपके साइंस के आंसर को, ठीक, या किसी भी आपके पेपर के आंसर को इस वर्ड लिमिट के हिसाब से लिखना होता है, क्योंकि बाकी जगह तो मिलता ही नहीं है। अब बात होती है कि क्या हम फोकस करें बड़े प्रश्न पर, तो फोकस बड़े प्रश्न पर पहले करें या बाद में करें, मैटर ये करता है आपका स्वागत तो केमिस्ट्री के प्रश्न से होने वाला है। तो चीजें ऐसी हैं कि आप बड़े प्रश्न में भी ज्यादा फोकस कर सकते हैं, छोटे प्रश्न में भी कर सकते हैं। आप जहां अपने आप को कंफर्ट पाएं अकॉर्डिंगली आप अपना प्रश्न लिखना स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम हमेशा सरल से क्या जटिल की ओर जाएं तो ये सबसे बढ़िया होता है। ये क्या होती है, धीरे धीरे आपका दिमाग भी और आपकी लेखन शैली भी, आपका पेन भी, आपके हाथ भी एक्लेमेटाइज हो जाती है, धीरे धीरे आपकी स्पीड जो है बढ़ जाती है। स्पीड शुरू से बना के रखिएगा, बिल्कुल ऐसा आराम से कोई प्रश्न आ रहा है तो आराम से लिखने का प्रयास ना करके एक एवरेज स्पीड हमेशा आपको मेंटेन करके रखनी है, ताकि आखिरी आखिरी के प्रश्न जब आप सॉल्व करें तो कहीं पे भी आपको जानते हुए भी वो प्रश्न छोड़ना ना पड़ जाए, ऐसी स्थिति नहीं आनी चाहिए। आपको शुरू से ही अपनी स्पीड जो है मेंटेन करके रखनी चाहिए। क्लियर हो गया आप सभी को?
अब हम डिस्कस करते हैं क्या दो सौ में एक सौ साठ या एक सौ अस्सी मार्क्स पाना संभव है? Is it possible to score one sixty और one eighty out of two hundred? तो ये इसका आंसर क्या है? यस है। क्यों यस है? सबसे पहले इन टेक्निकल बातों को समझिए, क्योंकि ये साइंस का पेपर है। पॉइंट नंबर वन, इतना ही काफी है, इतना ही काफी है। ये साइंस का पेपर है और साइंस में मार्क्स नहीं कटते। ये हमने बचपन से देखते आए, आप स्कूल्स में, आपके कॉलेजेस में, हम में से कई सारे ऐसे लोग रहे हैं या आप फील करते होंगे आपकी क्लास में रहे होंगे जिन्होंने अपने एकेडमिक्स में बहुत सारे मार्क्स जो है हंड्रेड में अट्ठानवे, नब्बे, बानवे, पचानवे इस प्रकार के स्कोर किए या पचास में अड़तालीस, छियालीस, सैंतालीस वगैरह पाए होंगे। कॉलेजेस में खासकर पचहत्तर, जैसे कि जो थ्री ईयर ग्रेजुएशन प्रोग्राम है बी एस सी वगैरह में जो पचहत्तर का नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जनरली, उसमें से पचहत्तर में भी आप अड़सठ, सड़सठ, सत्तर आसपास तक स्कोर किए हैं। ठीक है, तो ये इस बात का प्रूफ है कि इस साइंस के पेपर में आपको मैक्सिमम मार्क्स मिलते हैं, प्रोवाइडेड कि आप आंसर सही लिखे हैं। क्योंकि इस बात को हमको अहमियत देनी पड़ेगी। अगर हमारे पास सात पेपर हैं, सात पेपर में पेपर फोर है, तो पेपर फोर एंटायर पूरा पेपर समूचा मिलके बना है साइंस से। भाई आपको एनवायरमेंट टेक्नोलॉजी वो भी साइंस है, आपका आपका मैथ्स रीजनिंग वो भी साइंस है, साइंस का ही पार्ट है मैथ्स भी। ठीक है, तो आपको इस बात को समझना तो पड़ेगा कि इसमें पहली बात मैंने कहा कि ये साइंस है, इतना ही काफी है कि इसमें मार्क्स पूरे मिल सकते हैं। ठीक है, दूसरा पार्ट है कि जब इनके तीनों पार्ट को हमने एनालिसिस किया तो पी सी बी आता है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, इसमें आता है मैथ्स और उसमें आता है रीजनिंग। ठीक है, उसके बाद आता है इसमें एनवायरमेंट, उसके बाद टेक्नोलॉजी। तो सभी के सभी तो साइंस है ना, और सब में लिखेंगे तो किसी में मार्क्स नहीं कटेगा। और यही बात तो कह रहा हूं कि इसीलिए पॉसिबल है इसमें एक सौ साठ और एक सौ अस्सी मार्क्स। अब यहाँ पे बात करते हैं प्रीवियस ईयर्स में ऐसा क्या ट्रेंड रहा है कि हम इस बात पर ज्यादा तवज्जो दे रहे हैं। इस बात पर फोकस करना होगा कि अगर आप cgpsc में सेलेक्ट होने की सोच रहे हैं तो cgpsc सेलेक्ट होने से थोड़ा और आगे सोचिए कि आप इसे टॉप करने का प्रयास करिए। टॉप करेंगे, चलो सपना तो देख लिए, उसे हासिल कैसे करेंगे? तो सपना देखने के बाद उसे हासिल करने का तरीका वही है कि सभी चीजों के आपको उसके एनालिसिस को समझना होगा, सभी के सटीक अप्रोच को समझना होगा। मैं पेपर फोर की बात कर रहा हूं तो पेपर फोर का मैं अप्रोच बताना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो यहां पे बात करिए कि जो साइंस का पेपर है इसमें हम देखते हैं पी सी बी है, और उसके बाद जब हम देखते हैं जनरल साइंस के अलावा एनवायरमेंट टेक्नोलॉजी है, इसमें भी हम देखते हैं कि ये भी आपका क्या है, साइंस का पार्ट है।
अब ये दोनों पार्ट को देखिए, यहाँ पे मैं कह दूंगा ये भी पचहत्तर मार्क्स के आते हैं, ये भी पचहत्तर मार्क्स के आते हैं, मैथ्स रीजनिंग आपके पचास क्वेश्चन आते हैं, पचास मार्क्स के आते हैं। तो कितना हो गया पचहत्तर पचहत्तर, तो आप कितना हो गया टोटल पचहत्तर पचहत्तर एक सौ पचास तो हो गया ना। तो एक सौ पचास के अलावा आपका ये पोर्शन भी बचा हुआ है आपका मैथ्स रीजनिंग। अब यहाँ पे आप एक बात समझिए कि किसी का मान लो मैथ्स अच्छा नहीं है, किसी का रीजनिंग अच्छा नहीं है, तो भी ये दो पेपर अपने आप में काफी है आपको एक सौ सत्तर एक सौ पचास मार्क्स का पूरा आपको यहाँ पे मार्क पेपर दिया जा रहा है। अब ये इसको छोड़ के तो जाएंगे नहीं आप, क्योंकि मेंस का आंसर राइटिंग करेंगे, रियल मेंस का पेपर दे रहे होंगे, उसे छोड़ के तो जाएंगे, कुछ तो बनाएंगे, बनाएंगे भी तो पूरे के पूरे मार्क्स मिल सकते हैं अगर पूरा का पूरा आपने सॉल्व किया है तो, ठीक है। तो बात की अहमियत समझनी पड़ेगी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, साइंस और उसके बाद इन्वायरमेंट टेक्नोलॉजी है। तो आप तो कह रहे हैं कि ये साइंस है, अच्छा तो पचहत्तर पचहत्तर एक सौ पचास होता है तो एक सौ पचास मिल जाएगा क्या? तो एक बात को समझिए, यहाँ पे सिलेबस डिफाइंड है, यहाँ सिलेबस पहले से निर्धारित है, एकदम ऑब्जेक्टिव टाइप का, out of the world type का क्वेश्चन नहीं आने वाला। हाँ, दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार उन्नीस, अठारह में कुछ प्रश्न जरूर चौंका के बैठे हैं कि जिसमें कि हम मान सकते हैं कि कुछ क्वेश्चन आए थे लेकिन वो सिलेबस से बाहर का नहीं था। हम क्या करते हैं, एक मिस्टेक मैं बता रहा हूं, बहुतायत ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके मुंह से ये सुनने को मिलेगा, अरे एस सी ई आर टी की बुक, राज्य पाठ्य पुस्तक की बुक पढ़िए, उससे बाहर के क्वेश्चन नहीं आते, उससे बाहर के कंटेंट नहीं आते। मैं भी आपको कहूंगा कि एस सी ई आर टी book पढ़िए, जो राज्य पाठ्य पुस्तक निगम है वो गवर्नमेंट ऑथेंटिक बुक है, वहां से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखना, प्रश्न पूछे जाएंगे, आप उसके आंसर लिखोगे तो पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे, I guaranteed you. क्यों? आप हार्ट का फंक्शन उठा के पढ़िए, आप लंग्स का फंक्शन पढ़िए, आप कुछ ऐसे प्रश्न, अच्छा इस बात पर भी फोकस करना पड़ेगा। चलो कंटेंट वाली बात जो मैं कर रहा था कि प्रश्न पूछे जा रहे हैं एस सी ई आर टी से, लेकिन बात यह समझनी पड़ेगी उसके आंसर राइटिंग में जो फैक्ट आप लिख रहे हैं या उसके आंसर राइटिंग में जो तथ्य आप वहां पे जो तैयार करके लिखे हैं वो उस लेवल पे नहीं है कि आपको एक सौ अस्सी या एक सौ साठ मार्क्स दिलाएं। आप आंसर, आपको प्रश्न भी वहां से पूछे जा रहे हैं, पूछे जाएंगे भी, आप आंसर भी लिखेंगे, आपको मार्क्स भी मिलेगा, लेकिन उसमें वो बात नहीं है कि उसको आपको अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट जो है आपको मार्क्स मिले। अब आप सोच रहे हैं इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन है, सोल्यूशन है उसी चीजों को आप थोड़ा सा विस्तृत पढ़ें जहां से बड़े प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आपको मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूं कि एक अलग से कोई किताब खरीद के या बड़े से कोई किताब के साथ, आपको जो भी कोचिंग मटेरियल, जो भी एस सी ई आर टी material या जो भी एन सी ई आर टी material वगैरह मिल रहे हैं, रिलेटेड बड़े प्रश्न का उत्तर तो अच्छे से बना लें आप, ठीक है। चाहे वो बड़े प्रश्न कहाँ से आएंगे, अभी हमने डिस्कस किया सिलेबस में कि बड़े बड़े प्रश्न कहाँ से पूछे जा रहे हैं।
ये बात क्लियर हो गई। तो इस बात पर अगर हम काम कर लेते हैं कि S C E R T के प्रश्न के उत्तर को हम बेहतर बना लें तो आपको ये चीजें हासिल की जा सकती हैं। टेक्निकल बात है ये, समझिए। एक बात और समझिए, वो बात क्या है, क्या एस सी ई आर टी के बाहर से प्रश्न नहीं आएंगे? बिल्कुल आएंगे, ठीक है, बिल्कुल आए भी हैं। हाँ, उनकी संख्या बहुत कम है, लेकिन आप सोचिए कि किसी पेपर में आठ आठ मार्क्स के दो क्वेश्चन छूट गए। जैसे कि अभी दो हज़ार इक्कीस का एक पेपर क्वेश्चन आया था कि अल्कोहल बनाने की अल्कोहल बनाने की सर्वाधिक सबसे मतलब सबसे अच्छी जो विधि है, सबसे बेस्ट मेथड है, उससे रिलेटेड प्रश्न आया था कि अल्कोहल बनाएंगे आर एम जी एक्स यानी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन पूछ दिया था। अब वो आपके S C E R T book में है ही नहीं, अब कैसे करोगे, आपका छूट गया आठ मार्क्स क्वेश्चन, ठीक है, किसी का पंद्रह नंबर का छूट गया, कुछ ऐसे क्वेश्चन आ गए। तो वैसे ही आपको आ, आ, कहना चाहिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है, प्रकाश विद्युत प्रभाव से भी क्वेश्चन पूछा था दो हज़ार अठारह में, जिसमें कि आपके आ, आपके प्रश्न जो है छूट गए उसमें। तो एक प्रश्न छूटना आप समझ रहे हैं उसकी अहमियत कि आठ आठ मार्क्स पंद्रह मार्क्स छूट जाएंगे आपसे, ठीक है। तो इस बात की अहमियत आपको समझनी पड़ेगी, आपको थोड़ा उन सब्जेक्ट उन टॉपिक पर ज़्यादा स्ट्रेस देना पड़ेगा जहां से बड़े प्रश्न पूछे जाते हैं, जो पहले मैंने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि बड़े प्रश्न कहाँ कहाँ से पूछे जा रहे हैं। क्लियर हो गया आप सभी को, ठीक है। तो आगे बढ़े तो मैंने पहला पहला लॉजिक लगाया, ये साइंस है इसलिए यहाँ पे पॉसिबल है एक सौ अस्सी मार्क्स, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी मार्क्स। ये तीनों पार्ट, एंटायर पार्ट क्या है आपके साइंस का सेगमेंट है, जिसमें कि पचहत्तर पचहत्तर तो दो पार्ट वन और पार्ट थ्री से मिल रहे हैं, फिर बीच का मैथ्स रीजनिंग आपका पचास बन रहा है, इसलिए पॉसिबल है यहाँ पे एक सौ साठ एक सौ अस्सी मार्क्स। आपको इस बात पर मैं ज़्यादा बल इस इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर का, प्रीवियस इसका मेरिट लिस्ट अगर आप एनालिसिस करें, can you believe इसके एवरेज मार्क्स एक सौ बीस के आसपास हैं। कौन टॉप किया, किसने क्या हासिल किया, वो तो एक्सेप्शनल केस है, दो चार लोग मिलते हैं, और उनमें से भी देखना कि एक सौ पचास मार्क्स शायद ही कोई अचीव किया है, है ना। उतना सारे लंबे स्टूडेंट का तो एनालिसिस मैंने नहीं किया, लेकिन एवरेज एनालिसिस करने पर यह पाया कि एक सौ बीस मार्क्स मतलब साठ प्रतिशत भी इसका आउटपुट नहीं है। एवरेज मार्क्स की बात कर रहे हैं कि दो सौ में एक सौ बीस है ना, एक सौ बीस मार्क्स एवरेज मार्क्स नहीं है कि। तो मेरिट लिस्ट के स्टूडेंट का अगर आप एनालिसिस निकालोगे तो उसमें पेपर फोर में पाए गए प्रश्नों का जो है अंक जो है अंक का आप उसमें डिवाइड करोगे तो एक सौ बीस के आसपास भी इसमें स्कोर नहीं किए। क्यों? क्योंकि बात वही है, आप S C E R T के रटे रटे उत्तर को लिखेंगे तो आउटपुट कहाँ से निकलेगा।
वहां वो प्रश्न का उत्तर सही है लेकिन वो अच्छा आंसर में से एक उत्कृष्ट आंसर नहीं है। ठीक है, ये बात पर आपको ध्यान रखना होगा, काम करना पड़ेगा अगर आपको डी सी, डी एस पी या बड़े पोस्ट की चाह है तो। ठीक है, क्योंकि यूं से यूं आपके रैंक बढ़ते हैं एक दो चार मार्क्स बढ़ने पर, ये आप सभी को पता है, बताने की जरूरत भी नहीं है। ठीक है, ये बात पर आपको सभी को समझ में आ गया किन बातों को हमको फोकस करना है। दो बात मैं बता चुका, तीसरा पार्ट ये बताया था कि जब हम इन बातों को अगर हम समझ रहे हैं तो आंसर राइटिंग के कुछ जो पैमाने मैं थोड़ी देर पहले बताया, कुछ कंटेंट बताया कि आपको if required सभी जगह वैल्यू एडिशन के सभी पॉइंट, यानी कि उस उत्तर को अच्छे बनाने के लिए सभी काम आपको करना है, इक्वेशन से लेके डायग्राम से लेके फ्लो चार्ट से लेकर उससे रिलेटेड कोई साइंटिस्ट के नाम से लेकर हर बातों को आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा। थोड़ा सा आप इवन ये इतना एक एक चलो जाते जाते या इस सेशन को ये वाले पार्ट को ख़त्म करते करते मैं एक महत्वपूर्ण बात ये बताता हूँ कि आप एक काम करिए कि प्रीवियस ईयर आए हुए प्रश्न के क्वेश्चन और आंसर, क्वेश्चन और आंसर आप खुद लिख के रखिए। खुद लिख के रखने पर क्या होगा कि पेपर के पहले आपको, आप देखिए ये पेपर नंबर फोर है, पेपर नंबर फोर कब देंगे? सेकेंड हाफ में देंगे। पहला पेपर वन एंड टू, दूसरा पेपर थ्री एंड फोर। तो रात की पढ़ी गई चीजों को अगले दिन के दोपहर में हमको पढ़ना है, लिखना है। तो आप बीच में इतने कम समय में, इसमें आप अपना लंच भी करेंगे, कम समय में ये सब करेंगे, तो उस बीच में आपको रिवीजन करने का मौका ना मिले, नई किताब पढ़ने का मौका ना मिले, तो रात को रिवीजन करेंगे। लेकिन बिफोर गोइंग एग्जाम आप एटलीस्ट उन पॉइंट को तो देख ही सकते हैं कि जो बड़े बड़े प्रश्न थे, कोई ऐसा पॉइंट है जिसको आपको देखने के लिए बच गया है या रह गया है या मेगा रिवीजन वाले स्टेज में है, तो आप उसको एक बार पलट सकते हैं। तो जब आपके पास ये पेपर फोर के आंसर जो हैं पहले से बने होंगे तो आपको उसको तुरंत लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ऐसा बाकी बाकी पेपर के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन पेपर फोर तो मस्ट है, क्योंकि इस पेपर में मार्क्स नहीं कटते, तो फोकस ज्यादा करिए, ज्यादा अच्छा आइडियल आंसर बना के रखिए और रखने के बाद उसे लिखिए। लिखने के बाद जो है आपको आप आप लिखने के बाद आपका जो है आप बीच में टेस्ट सीरीज क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है ये बात पर भी, यहीं पे तो उसका सबसे वैल्यू निकलता है, महत्व निकलता है। अगर पास्ट में आप टेस्ट सीरीज में इतना अच्छा आंसर राइटिंग किए थे, आपने जो लिखा था उसका सही आउटपुट मिला था, तो एक अपने आप में एक श्योरिटी होता है, एक कॉन्फिडेंस होता है कि हाँ यहाँ पे हमने लिखा था, चीजें बेहतर निकली थी उसके आउटपुट। ठीक है, बाकी आप आप आंसर बनाइए, उसे आप कॉपी पेस्ट फॉर्म में रखें, चाहे आप आंसर राइटिंग के फॉर्मेट में लिखें। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप अपने हाथों से लिख के इनको एक बार बना के तो रखिए।
कौन से बहुत बड़ा सिलेबस है, है ना, आप बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है, एटलीस्ट बड़े बड़े प्रश्न का तो उत्तर लिख के रखिए, जो चीजों को बिफोर एग्जाम आप उसे रिवाइज कर पाएंगे, ठीक है। और बार बार मैं कह रहा हूं आपका स्वागत केमिस्ट्री के इस क्वेश्चन के साथ होने वाला है। दो चार आड़े टेढ़े क्वेश्चन आपके दिख गए तो आपको वहां पे बिल्कुल मोरल डाउन नहीं करना है। वो दो क्वेश्चन से आपका बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन आपको उस दो प्रश्न की अहमियत में भी उसमें सही उत्तर तभी लिख ले लिख पाएंगे जब आप पूरे सिलेबस पर वर्कआउट किए होंगे। तब वो दो नंबर का या केमिस्ट्री का या फिजिक्स का या कोई क्वेश्चन बायो का आपको कभी परेशान नहीं करेगा, ठीक है। तो उन बातों पर आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो अच्छा, ये पॉइंट आपको मैं दोबारा दोबारा बताने की जरूरत नहीं है कि साइंस अपने आप में काफी है कि इसमें मार्क्स ज्यादा मिलते हैं, मार्क्स नहीं कटता। Let accept it and let work it, ठीक। तो यहाँ पे इसे काम करने पर आप अभी अभी से ये काम आप करना स्टार्ट कर दीजिए ताकि आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेगा। और जब आप रैंक ज़्यादा पाएंगे तो आपको प्रीवियस ईयर्स के आ, जब आप रैंक ज़्यादा पाएंगे तो आपको ये बात पता चल जाएगी कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपका रैंक भी ज़्यादा होने पर आपको पोस्ट भी अच्छे मिलेंगे, ठीक। ये बात क्लियर हो गया। आप विगत वर्षों का विश्लेषण देखते हैं, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस के आए हुए ट्रेंड देखते हैं। इसके आधार पर हम आगे ये समझ पाएंगे कि इसमें क्या क्या महत्वपूर्ण बातें हैं। तो प्रीवियस ईयर्स के पेपर का थोड़ा एक एनालिटिकल व्यू देख लेते हैं कि कहां से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ताकि हम प्रीवियस में जो भी डिस्कशन किए हैं यहाँ पे उसे अप्लाई कर सकें। जैसे मैंने क्या बताया था कि पार्ट वन है, पार्ट वन में कितने क्वेश्चन आएंगे, कितने मार्क्स के, सिक्सटीन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। और मैंने क्या बताया था, क्या यहाँ पे देख रहे हैं कि तीन पार्ट है, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। तो कभी भी यहाँ पे ये नहीं फॉलो किया जा रहा है कि यहाँ पे आठ क्वेश्चन है तो कोई फिक्स होगा कि किसी से इतना ही क्वेश्चन आएगा। कैसे हम समझते हैं, इस पेपर से सोलह मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाने मतलब आठ क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। तो देखिए रासायनिक अभिक्रिया की दर क्या है, इसका मात्रक क्या है, केमिस्ट्री से क्वेश्चन आया, मेटलर्जी आपके मिश्र धातु एलॉय से क्वेश्चन आया, ये फिर सेकंड में क्या है, केमिस्ट्री आ गया। उसका तीसरा भी यहाँ पे क्या हो गया, केमिस्ट्री हो गया। तो वन टू थ्री तीन सी है, मतलब तीन केमिस्ट्री के क्वेश्चन आ रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद देखते हैं ये फिजिक्स का क्वेश्चन, फोकस दूरी वाला, विशिष्ट प्रतिरोध, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस वाला और पी एन संधि डायोड है, ये भी क्या हो गया आपके तीन क्या है, पी हो गया। तो तीन फिजिक्स और तीन केमिस्ट्री तो बच गए, क्या है टू बी बच गया, दो बायो के क्वेश्चन बच गए। अब यहाँ पे तीन तीन प्लस दो याद करके रखिए। ये ट्रेंड जो है दो हज़ार बीस में फॉलो नहीं होने वाला, दो हज़ार उन्नीस में फॉलो नहीं होने वाला, सब में अलग अलग ट्रेंड आए हुए हैं।
तो आपको समझना ये है कि आपको यहाँ पे दो नंबर के प्रश्न कितने पूछे जाएंगे, तो ये फिक्स है आठ नंबर के पूछ आठ क्वेश्चन सोलह नंबर के पूछे जाएंगे। लेकिन ये बिल्कुल फिक्स नहीं है कि क्या दो नंबर के केमिस्ट्री में दो नंबर के दो ही क्वेश्चन आएंगे केमिस्ट्री में, या फिजिक्स में दो ही क्वेश्चन आएंगे, ऐसा कोई फिक्स नहीं है। तीन क्वेश्चन दिया, तीन क्वेश्चन दिया, दो क्वेश्चन दे दिया। आने वाले समय में और ट्रेंड समझेंगे। ये बात सभी को क्लियर हो गया। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं हम। ये है आपका देखिए सेकंड स्लाइड, जिसमें कि वही बात कर रहा था जो बायो के दो क्वेश्चन है, टू बी आ गया और इस प्रकार आठ क्वेश्चन हो गए, सोलह मार्क्स के आ गए। ठीक है, ये बात क्लियर हो गया। लेकिन शुरुआत किससे होती है? केमिस्ट्री से होती है। इसमें भी शुरुआत रासायनिक अभिक्रिया की दर, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन से हुआ था। ठीक, अब बात करते हैं चार नंबर के क्वेश्चन। तो चार नंबर के जो क्वेश्चन यहाँ पे देख रहे हैं, जिसमें कि आपको संश्लिष्ट अपमार्जक या डिटर्जेंट वाले टॉपिक से वही बात बताया था ना, दो या चार नंबर के डिटर्जेंट वाले साबुन और डिटर्जेंट से क्वेश्चन आते हैं, तो चार नंबर का क्वेश्चन दिख गया है ना। खनिज लवण वाले में से देखिए यहाँ पे टू मार्क्स फोर मार्क्स बोला था वो आ गया। ब्लड वाले में भी टू फोर बोला था वो भी आया हुआ है। तो आपको चीजों को पहचानने आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए चार अंक की वाली बात करते हैं। चार नंबर वाले में कितने मार्क्स क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप देखते हैं ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो एक का चार तो कितने का ट्वेंटी, तो फाइव क्वेश्चन अगर पूछे जाएंगे चार मार्क्स के तो वो बनता है ट्वेंटी। तो इसमें पहला हो गया केमिस्ट्री का, दूसरा हो गया यहाँ पे बायो फिजिक्स का। एक्चुअल में यहाँ पे ए और बी के बीच में रेजिस्टेंस निकालना है, जिसमें कि एक इमेज दिया हुआ था, इमेज मैं नहीं बना रहा हूँ, नहीं लिखा हूँ। तो यहाँ पे तीन इस प्रकार क्या है रेजिस्टेंस था, जिसमें पहले और तीसरे के बीच में इस प्रकार एक रेजिस्टेंस था, और लाइक यहाँ से दूसरे और चौथे के बीच में यहाँ पे रेजिस्टेंस था। ठीक है, तो इस प्रकार इस सब का वैल्यू जो है आठ ओम था। तो फिलहाल यहाँ पे ए और बी के बीच ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, इनके बीच में आपको रेजिस्टेंस निकालना था। ठीक है, तो फिलहाल आपको इसमें ये भी बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन था। ठीक, तो ये आप चार नंबर के क्या है पांच निकालने हैं, तो एक केमिस्ट्री हो गया, एक फिजिक्स हो गया। ठीक, अब आगे समझिए, आगे समझेंगे तो चीजें और क्लियर होंगी। तो इसमें देखेंगे कि तीन क्वेश्चन यहां पे इसने कंपेंसेट कर दिया। बायो में वहां पे दो नंबर ये कम पूछे थे, तो यहाँ पे उसने क्या कर दिया, देखो आपका क्या है मनुष्य के डाइजेस्टिव कंपोनेंट या major component of digestive system क्या क्या है, तो ये चार में पूछ दिया, ये बायो है। फोटोसिंथेसिस पूछ दिया, ये बायो है, है ना। आपका वेजिटेटिव जो है रिप्रोडक्शन होता है वो है आपका क्या है, चार नंबर का पूछ दिया। मतलब यहाँ पे देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, तीन बायो के क्वेश्चन पूछ दिए, एक फिजिक्स है एक केमिस्ट्री है, एक केमिस्ट्री एक फिजिक्स। तो फिजिक्स केमिस्ट्री एक एक प्रश्न और बायो के तीन प्रश्न, पांच क्वेश्चन पूछा। लेकिन ऐसा कोई श्योरिटी नहीं है कि ये जो है तीन दो पांच हुआ है, टू टू प्लस वन भी कर सकता है, ऐसा किया भी है पास्ट ईयर के पेपर्स में। अभी इस ट्रेंड को समझने का प्रयास करिए।
अगर ये बात समझ में आ गई है तो आगे बढ़ें। आगे बढ़ते हैं, एक आपको हैरान करने वाला कंटेंट, वो कंटेंट है आठ मार्क्स का क्वेश्चन, जो आप एस सी ई आर टी किताब पढ़ के गए होते तो बिल्कुल नहीं बना होगा आपका प्रश्न। वो है अल्कोहल क्या है, सिलेबस में अल्कोहल मेंशन है। उसमें पूछा है कि Grignard reagent R M G X जिसे कहते हैं, आर एम जी एक्स या ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का यूज करते हुए प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी के बीच में आपके उनमें जो मैन्युफैक्चरिंग होता है उसको आप इक्वेशन के साथ लिखना है। अब इसको पूछा क्यों है, कुछ स्टूडेंट इसे आउट ऑफ सिलेबस कह रहे थे, बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। जब टॉपिक में दिया हुआ है अल्कोहल, और अल्कोहल बनाने का सबसे बेस्ट मेथड क्या है, आर एम जी एक्स से, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से ही सबसे बेस्ट टाइप का जो है अल्कोहल बनते हैं, और इसमें आसानी से डिफरेंशिएट कर लेते हैं कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी अल्कोहल क्या है। ठीक है, तो इस प्रकार ये बात आपकी समझ में आ गई कि ये क्वेश्चन पूछने का कारण क्या। आप एसिड भी दिया है तो एसिड बनाने का सबसे बेस्ट मेथड आपको भी पूछ सकता है, एथिल अल्कोहल बनाने की सबसे बेस्ट मेथड और मेथिल अल्कोहल का भी पूछ सकता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन का ट्रेंड है। ठीक, उसके बाद बात करते हैं कि फोटोवोल्टिक सेल, ये अगेन एक ऐसा क्वेश्चन आ गया जो देखो अब यहाँ पे बात हो रही है, एक बात क्या मैंने बताया था कि आठ मार्क्स में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है, एक केमिस्ट्री, एक फिजिक्स, एक बायो, तीनों के एक एक क्वेश्चन पूछ देगा। तो आठ गुणित तीन, तो आठ तिया चौबीस नंबर। ठीक, तो चौबीस नंबर आपके आ गए। अब हमारे पास क्या क्या हासिल हो चुके हैं, सोलह नंबर दो नंबर वाले थे, मतलब टू मार्क्स वाले जो है आपके टोटल सोलह मार्क्स थे, यानी कि आठ क्वेश्चन थे। उसके बाद हमने फाइव क्वेश्चन चार मार्क्स वाले देखे, ट्वेंटी मार्क्स हो गया। उसके बाद हमने देखा ये आठ मार्क्स की एक फिजिक्स, एक केमिस्ट्री, एक बायो, जिसमें कि केमिस्ट्री का ये देख रहे हैं, फिजिक्स का ये देख रहे हैं, और यहाँ पे फोटोवोल्टिक सेल जो है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पूछा है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि नीचे ये देख रहे हैं कि ह्यूमन के आपकी स्पाइनल कॉर्ड, मेरु रज्जु की स्ट्रक्चर जो है यहाँ पे पूछा है, ये मेरु रज्जु है, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड है। तो आप क्या देख रहे हैं, ऊपर केमिस्ट्री, फिर फिजिक्स, फिर बायो, तो आठ तिया चौबीस हो गया। आप यहाँ पे मेरु रज्जु को आठ मार्क्स में भी देख रहे हैं, इसे आप पंद्रह में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं, है ना। ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आपको पंद्रह के हिसाब से रेडी रखना है, पंद्रह एट कुछ भी दोनों में से पूछा जा सकता है। क्लियर हो गया, ठीक है। तो आठ मार्क्स में ये बातें क्लियर हो गई। अगर ये क्लियर हो गया है तो अब आप बात समझिए कि पंद्रह नंबर के क्या क्वेश्चन पूछे हैं। तो पंद्रह नंबर के मैंने बताया था कि आपके लाइट वाले टॉपिक में, ऑप्टिक्स वाले टॉपिक में आपको दिया हुआ है, देखिए अगर आपको बहुत सारे कंपोनेंट जोड़ के दे दिया तो यहाँ पे कंपोनेंट ए, बी और सी तीन प्रकार की चीजें आपको आपको कैलकुलेट करनी है कि किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करेंगे, है ना। यहाँ पे अलग अलग सिचुएशन दी हुई है उन कंडीशंस में, तो आपके परावर्तन के नियम भी लिखिए, यहाँ पूछा हुआ है, दो नियम है उसको भी लिखना होगा, और उसके आधार उसके बाद जो है इन कंडीशन में आपको जो है मिरर का यूज करते हुए आपको यहाँ पे बनानी होगी इन बातों को, ठीक है। इस प्रकार अगर कंपोनेंट को जोड़ दिया तो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन बन गए। अदरवाइज मैंने आपको इसका सभी कंडीशन पहले ही बता रखा है, दो, चार और आठ के हिसाब से अच्छा है, सब मिला देगा तो पंद्रह के हिसाब से है, ठीक। ये है आपका दो हज़ार इक्कीस का पेपर। अब दो हज़ार इक्कीस के पेपर में आप इस बात को अगर सोच लिए हैं कि अगर हमारे पास क्या एस सी ई आर टी के बाहर के कोई क्वेश्चन नहीं आएंगे तो आप गलत हैं, है ना। कि यहाँ पे क्या गलत है, देखिए फोटोवोल्टिक सेल है ना, यहाँ पे सोलर सेल की संरचना, चलो ये तो नहीं है, लेकिन ये आपका अल्कोहल का आ गया, अल्कोहल का आ गया, पूरा आठ का आठ आप छोड़ के आ जाते, थोड़ा अल्कोहल ही लिखते दो नंबर का, बाकी चीजें छूट जाती, ठीक। ये बात समझ में आ गई आप सभी को। चलो थोड़ा दो हज़ार उन्नीस की ओर मूव करते हैं, दो हज़ार उन्नीस के पेपर में देखते हैं। अच्छा, यहाँ पे इसके अथवा छूट गया है, अथवा ये था कि ये जो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन था, एक यहाँ पे फिजिक्स का है, तो यहाँ पे जो है आपका दिया हुआ है केमिस्ट्री का। तो केमिस्ट्री में भी देखिए हेलोजेंस तत्वों को लिखे यहाँ पे पूछा है, तो हेलोजेंस की बात जब करते हैं, है ना, तो halogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine, है ना, ये सब चीजें, एस्टेटीन, ये सब चीजें जब देखते हैं तो इसमें देखिए बहुत सारे कंटेंट को जोड़ के दिया हुआ है। क्या जोड़ के दिया हुआ है, आवर्त सारणी में कहाँ उनका स्थान है, वो फिजिकल स्टेट ऑफ एलिमेंट, इनके भौतिक अवस्था बतानी, इनके प्रॉपर्टी बतानी, इलेक्ट्रॉन लब्धि, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी निकालना है, है ना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी निकालनी है, है ना। यहाँ पे आपका अंतर हेलोजन यौगिकों का निर्माण, इंटर हेलोजन कंपाउंड जो बनते हैं, ठीक है, इनको लिखना है। तो ये कभी भी देखो ऊपर की दोनों चीजें तो आप चलो लिख लेते हैं भौतिक गुणों में, है ना, ये भी आपके भौतिक गुण ही है, लेकिन यहाँ पे अंतर हेलोजन यौगिकों का निर्माण होगा तो ये आपका केमिकल प्रॉपर्टी में आ जाता है। इसीलिए मैं आपको कहा था कि आप केमिकल प्रॉपर्टी को भी कुछ कुछ दो चार पांच तो जरूर आप लर्न करके रखें या समझ के रखें, ठीक है। ये मेटल की केस में भी ऐसा हो सकता है, हालांकि ये तो नॉन मेटल है, हेलोजन नॉन मेटल है क्योंकि ये पी ब्लॉक वाले होते हैं, आपको ये बातें तो पहले ही पता है, ठीक है। तो आपके ये बातें आप अगर क्लियर हो गई हैं तो आगे बढ़ते हैं, हम आगे बढ़ते हैं दो हज़ार उन्नीस की ओर, तो दो हज़ार सॉरी बीस की ओर। दो हज़ार बीस में अगर हम पेपर को थोड़ा देखें, फिर से स्वागत कर रहे हैं, देखिए आपका किसके साथ स्वागत हो रहा है, केमिस्ट्री के साथ। तो केमिस्ट्री के साथ यहाँ पे देखिए ये है केमिस्ट्री के क्वेश्चंस, जिसमें कि पहला देखिए धातु अधातु तत्वों का संक्षेप में वर्णन करिए। ठीक है, साबुन क्या है, इसके निर्माण में होने वाले पदार्थों के नाम लिखिए। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन देखो आप, पिछली क्लास पिछले में हमने देखा था अलग ट्रेंड, ठीक है, इसमें देखिए फिर से क्या है, सोलह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि हमारे पास क्या है आपके टू सी मतलब दो केमिस्ट्री के पूछ दिया। इसके बाद देखिए यहाँ पे फिजिक्स के क्या है, तीन फिजिक्स के पूछ दिया। इसके बाद देखिए यहाँ पे यहाँ पे क्या है, तीन बायो के क्वेश्चन पूछ दिया। तो यहाँ पे फिर से मैं बता रहा हूँ, सी थ्री कहने का मतलब यूनिट नंबर थ्री से है, सी फोर कहने का मतलब यूनिट नंबर फोर से है, पी वन कहने का मतलब यूनिट नंबर वन से। इसे आप ना भी पढ़ें तो चलेगा, ये मेरी सुविधा के लिए मैंने बनाया था ताकि आपको बेहतर तरीके से बताया जा सके। अब अवतल दर्पण, आपकी गैसों का विद्युत विसर्जन और ये जो पावर और इलेक्ट्रिक एनर्जी ये सब देख रहे हैं, ये आपका फिजिक्स का पार्ट है। और इसमें आप देखिए छोटे छोटे क्वेश्चन, दो दो क्वेश्चन, दो दो मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं। बायो में अगर आप देखते हैं तो बायो में आप देखिए कि आपको परागण समझना है, ह्यूमन स्पर्म का आपको डायग्राम बनाना है, डी एन ए के घटकों का केवल वर्णन करना है टू मार्क्स के हिसाब से। इसमें कोई भी, भी, भी आप एक बात नोटिस कर पा रहे हैं, आप इसमें लिखोगे मजाल है आपके मार्क्स कटें। सही चीजें आप लिखेंगे तो क्यों मार्क्स कटेंगे, नहीं कटेंगे, टू अपन टू, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो ये आपके कितने हो गए, टू थ्री थ्री, तो कितने हो गए, आठ हो गए, आठ दूनी सोलह हो गया, पहला पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। लेकिन ट्रेंड दो हज़ार इक्कीस से अलग है, क्वेश्चन आठ ही पूछे जाएंगे, आठ ही आने वाले समय दो हज़ार बाईस में इसमें भी वही पूछेगा, लेकिन मैटर ही बस ये है कहां से कितने प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो आपको यहाँ पे इस बात को समझना पड़ेगा। तो वो मैंने बताया, टॉपिक को पढ़िए, उससे रिलेटेड सभी प्रश्न बनेंगे, ना कि है ना यहाँ पे इस बातों को दूसरे अलग दूसरी बातों को इधर उधर की बातों को आपको बिलीव रखना है। देखो सिलेबस में पहले केमिस्ट्री है, फिर फिजिक्स है, फिर बायो है। सेम चीजें दो हज़ार इक्कीस में जैसे था, सेम चीजें दो हज़ार बीस में, दो हज़ार उन्नीस में, अठारह में फॉलो किया गया। क्लियर हो गया? आगे बढ़े, थोड़ा फास्ट करते हैं, बहुत लंबा वीडियो हो गया है, है ना, लेकिन कुछ बातें काम की है तो आपको सुनना तो पड़ेगा और मुझे बताना भी पड़ेगा। तो चलिए आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं चार नंबर के। चार नंबर में आपको कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, कितने टोटल बीस मार्क्स पूछे जाएंगे, तो five into four equal to twenty होगा। तो देखिए पिछले दो हज़ार इक्कीस के पेपर में, मतलब दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बीस के पेपर में अगर आप देखें तो इसमें क्या है, आपका ट्रेंड अलग अलग है। यहाँ पे देखिए केमिस्ट्री के दो प्रश्न, यहाँ पे फिजिक्स का केवल एक प्रश्न है ना, उसमें वन वन थ्री था, याद आ रहा है ना, वन वन और थ्री था, एक फिजिक्स एक केमिस्ट्री और तीन बायो के थे। यहाँ पे देखिए दो केमिस्ट्री एक फिजिक्स और यहाँ पे देख रहे हैं कि आपका दो बायो का।
तो यहाँ पे क्या है टू वन टू, फिर भी पांच हुए, मतलब पांच चौ बीस हो गया। क्लियर हो गया आप सभी को। आठ मार्क्स में आपको दिमाग लगाना ही नहीं है। अच्छा, इन बातों को भी समझते चलिए जो मैंने आपको सिलेबस के दौरान बताया था। क्वेश्चन आप देख रहे हैं, अपमार्जक फिर चार नंबर आ गया, ए बी के बीच में तुल्य प्रतिरोध, वो भी एक इमेज था, इसे मैं नहीं लिया हूं, है ना, आप पेपर में ऑलरेडी इसे मिल ही जाएगा, है ना। वो पूछा है ह्यूमन ब्रेन का पार्ट केवल भागों को लिखिए, आपको फोर मार्क्स में पूछ दिया है। निषेचन क्या है, फर्टिलाइजेशन क्या है, इसमें पूछा है आपको चार मार्क्स का। अब जब आठ की बात होती है तो आठ में तो one plus one plus one होगा, एक फिजिक्स एक केमिस्ट्री एक बायो होगा, तो इसमें कोई दिमाग लगाने की वाली बात ही नहीं है। लेकिन मैटर ये है कि आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा है केमिकल इक्विलिब्रियम में, मैंने बताया था आपको आठ नंबर का इसमें आता है, ठीक है, और पूछा जाए जाएगा भी, ट्रेंड है। फोटोवोल्टिक मैंने बताया था आठ नंबर और पंद्रह नंबर दोनों में पूछा जाता है, तो वो चीजें फॉलो की गई हैं, है ना, यहाँ फॉलो की गई हैं। देखिए, तो फॉलो करने के बाद यहाँ पे देखेंगे ये आपका आठ मार्क्स का सॉरी जो है क्वेश्चन ये पूछा गया है। तो आठ मार्क्स का ये क्वेश्चन देखना है। इसमें प्रयोगात्मक व्यवस्था ये भी आपके एस सी ई आर टी book में नहीं है। दो हज़ार इक्कीस का आठ नंबर का क्वेश्चन था अल्कोहल, इसका आठ नंबर का क्वेश्चन था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, ये प्रयोगात्मक एक्सपेरिमेंटल अरेंजमेंट जो करना था ये छूट गया आपका। अब कैसे करेंगे ये क्वेश्चन, पौधों में खनिज लवण के जो है परिवहन का, इसमें दो चार मैंने बताया था, जरूरत पड़ी तो आठ के हिसाब से भी पूछा जा सकता है, ये आपका देख रहे हैं, ठीक। पंद्रह नंबर में देखिए, पंद्रह नंबर में धातुओं की आवर्त सारणी में उनकी स्थिति और सामान्य गुणों का यहाँ पे वर्णन कीजिए। तो मेटल और मेटलर्जी ये दो टॉपिक है जहां से आपको क्वेश्चंस बड़े दिखेंगे। तो मैंने क्या बताया था आपको, पीरियोडिक टेबल की बात बहुत सारी चीजें जब शामिल करके पूछेगा तो आपको यहाँ पे दो तीन सेगमेंट पूछा जाएगा, तब उस केस में बड़े प्रश्न बनेंगे। इन जनरली मेटलर्जी से बड़े प्रश्न बनते हैं। तो यहाँ पे देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में उनमें धातुओं की स्थिति, पूरा एस ब्लॉक बताना पड़ेगा, पूरा डी ब्लॉक बताना पड़ेगा, पूरा आपका पी ब्लॉक का आधा पार्ट बताना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको पीरियोडिक टेबल नहीं पता तो ये क्वेश्चन आपसे छूट जाता भाई साहब, तो ये बात को ध्यान रखिएगा। तो अच्छे से आपको इस प्रश्न को समझना है, पीरियोडिक टेबल की बातों को समझना है। अभी जल्द जो है पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड कुछ वीडियो मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को आ, कुछ निमोनिक्स के साथ, कुछ अच्छी जो है ट्रिक के साथ बहुत सारी चीजें ऑलरेडी आपको मैं बता सकूं, आपको फायदा पहुंचा सकूं। ऑलरेडी ऑफलाइन वाले सभी स्टूडेंट को मैंने ये बता रखा है, ठीक है, जिसमें एस ब्लॉक को, पी ब्लॉक को, डी ब्लॉक को, सभी चीजों को आसानी से आप लर्न कर लेंगे। कहाँ पे कुछ कुछ टेक्निकल बातें हैं आसानी से जान लेंगे कि अच्छा ये एस ब्लॉक है तो ये प्रॉपर्टी, पी ब्लॉक है तो ये प्रॉपर्टी, डी है तो ये, और एफ ब्लॉक है तो ये। समथिंग आपको अलग अलग प्रकार की जो प्रॉपर्टीज, उनके गुणधर्म होते हैं, उस ब्लॉक के हिसाब से समझ जाते हैं, है ना, ये बात ध्यान रखिएगा।
अब यहाँ पे एक बात समझिए कि ये जो आठ नंबर, ये जो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, ये तो चूंकि और में होता है, अथवा में होता है, तो अथवा में जब होता है तो यहाँ पे देखिए क्या है, अथवा में सोलर सेल क्या है, पी एन संधि सोलर सेल है ना, उसके हिसाब से आपको उसका स्ट्रक्चर, उसका मैकेनिज्म और ये सब चीजें आपको लिखनी है। तो ये चीजें भी आपको आधी चीजें मिलेगी आपके बुक में, कुछ कंटेंट जो है आपको नहीं मिलेगा। तो यही पॉइंट के आधार पर मैं दोबारा ये कह सकता हूँ कि S C E R T book is essential, आवश्यक है, लेकिन वो क्या है, पूरा का पूरा पार्ट कवर नहीं करता। ठीक, ये बात को ध्यान रखिएगा। जिनका ड्रीम है कि वो बड़े पोस्ट या रैंक वन लाना चाहते हैं तो इसके आधार पर आप ये समझ सकते हैं। ठीक है, थोड़ा फास्ट तरीके से चलते हैं दो हज़ार उन्नीस में, जिसमें इतना समय नहीं लूंगा, है ना। देखिए यहाँ पे ट्रेंड है, फिर से पहले पार्ट से कितने क्वेश्चन आने हैं, पहले पार्ट से सोलह नंबर के क्वेश्चन आने हैं। तो देखिए दो केमिस्ट्री है ना, यहाँ पे दो केमिस्ट्री दिया हुआ है, टू केमिस्ट्री दिया हुआ है, टू फिजिक्स दिया हुआ है और यहाँ पे थ्री क्या है, बायो दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पे three plus two plus two, तीन दो पाँच दो सात, एक क्वेश्चन कहाँ छूटा है ना, ये टू थ्री है ना, three plus three plus two. तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि आपके क्वेश्चंस इसमें बन रहे हैं। फिर से आठ नंबर ट्रेंड फिर से चेंज कर दिया। मतलब ये समानता बिल्कुल नहीं है कि इक्कीस, बीस और उन्नीस में सेम टाइप का हो गया, थोड़ा बहुत भी सिमिलर नहीं है, चीजों को बदल दे रहा है, है ना, कि दो और चार नंबर, आठ वाला तो फिक्स है, आठ वाला फिक्स है। दो हज़ार उन्नीस का पेपर में एक और बड़ी हैरान करने वाली बात देखेंगे, पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आप जाएंगे तो इसमें हैरान हो जाएंगे क्या आया है इसमें। तो देखिए छोटे welcome हो रहा है आपके केमिस्ट्री के प्रश्न से, जिसमें कि छोटे छोटे दो प्रश्न पूछे हैं खनिज और अयस्क में। ओम फिजिक्स में आप देख रहे हैं क्या देख रहे हैं कि ओम का नियम, सोलर सेल, रेजिस्टेंस, ये सब आपका दो नंबर का आया। फ्लावर का जो पार्ट मैंने बताया था दो नंबर का आया, गुणसूत्र और ये आपके हरित लवक क्या है, क्लोरोप्लास्ट के रिलेटेड। ठीक, अब यहाँ पे अगर आपने समझ लिया कि आठ दो नंबर के प्रश्न क्या हैं, चार नंबर के प्रश्न का ट्रेंड देखिए कि चार नंबर के हिसाब से धात क्षारीय धातुएं क्या होती हैं, टेफ्लॉन क्या है, चार नंबर वाले वही आ गए बहुलक वाले टॉपिक से, ये आपके मेटल वाले टॉपिक से दो चार के हिसाब से फेवरेट होता है, आठ के हिसाब से आता है, पंद्रह में ही पूछ दिया मेटलर्जी दो हज़ार बीस के पेपर में जब आप पीरियोडिक टेबल आपने देखा तो उसके साथ। तो फिलहाल ये समझना है कि दो और चार के हिसाब से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, उनमें से एक टॉपिक ये, एक प्रश्न ये भी बन गया। फिजिक्स में केवल एक क्वेश्चन बनता है, ठीक, बना है इसमें दो हज़ार उन्नीस के पेपर में। बायो में यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछ दिया है। तो देखिए यहाँ से पहले देखिए यहाँ पे दो प्लस एक है ना, दो प्लस एक तीन और यहाँ पे दो पांच हो गया, पांच चौ बीस हो गया।
वैसे आप देख रहे हैं कि धातु कर्म के हिसाब से आठ नंबर, तो आठ है तो one plus one plus one फिर से वही होगा, तो आठ नंबर के हिसाब से आपका मेटलर्जी, मैंने बताया था आठ और पंद्रह कब आपका मेटल में कॉपर का पूछ देगा मेटलर्जी, कब आयरन का मेटलर्जी पूछ देगा, आप you can't predict कि वो पंद्रह आएगा कि आठ आएगा, लेकिन टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे प्रकाश के परिवर्तन से परावर्तन से संबंधित देखिए ये आपका जो है आठ नंबर आ गया, आपकी अलैंगिक जनन से ये आठ नंबर आ गया। वैसे देखिए अलैंगिक जनन के प्रकार पूछा है, मैंने आपको क्या बताया कि दो और चार के छोटे छोटे बहुत सारे कंटेंट बन रहे हैं, अब सबको जोड़ दोगे एक साथ सामूहिक रूप से पूछ दिया है तो वो अलैंगिक जनन का प्रकार पूछ दिया है, ठीक। वैसे आपकी फोटोसिंथेसिस का जो है यहाँ पे देखिए, हाँ ये वो ईयर है जब मैं आपको थोड़ा हैरान करने वाली बात बताने वाला था कि दो हज़ार उन्नीस के पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस को देखेंगे तो ना फिजिक्स है ना केमिस्ट्री है, दोनों ही गायब है। पंद्रह नंबर में फोटोसिंथेसिस भी पूछ दिया है और उसके ऑप्शन में भी बायो के क्वेश्चन पूछ दिया है, जिसमें मैंने बताया था ना नर और मादा हार्मोन, रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स को पूछेगा तो पंद्रह नंबर में पूछेगा, फोटोसिंथेसिस पूछेगा तो पंद्रह नंबर में पूछेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और वैसे दो हज़ार अठारह का भी है, दो हज़ार अठारह में भी आपको थोड़ा सा मैं ओवर भी बता देता हूँ, बाकी आप इसके ट्रेंड को खुद ही समझना, क्योंकि इतनी सारी बातें सेम सेम चीज़ें रिपीट करने का कोई अर्थ नहीं रह जाता। बस प्रश्न जो है आठ नंबर के सेम रहते हैं, मतलब one plus one plus one, और दो और चार नंबर के अलग रहते हैं। देखिए दो हज़ार अठारह का पेपर आप देखिए, तीन फिजिक्स केमिस्ट्री, तीन फिजिक्स और तीन बायो, ठीक है। तो यहाँ पे three plus two plus three आया है, ये फिर से कोई नया ट्रेंड है, है ना, तो ये ट्रेंड को फॉलो नहीं कर रहा है। अब यहाँ पे बात देखिए चार नंबर के में देखो वन, उसके बाद टू प्लस टू, ठीक है, यहाँ पे अलग अपना कर दिया है ना। ये जो आपका देखिए आपको मेटलर्जी के बीच बीच में जो पार्टी होती है रोस्टिंग है ना, और कैल्सिनेशन, भर्जन और निस्तापन को पूछ दिया है। तो भर्जन और निस्तापन जो है मेटलर्जी के बीच का पार्ट है, आप वहां पे उसे पंद्रह नंबर के हिसाब से रेडी करते तो ये आसानी से क्वेश्चन बन जाता, ठीक। आपको ये जो छोटी छोटी जो डायरेक्टली दिखता है ये क्वेश्चन तो आपको समझ में आ गया। C three C four cycle आपका आ, जो है आप देख रहे हैं, तो ये भी आपके क्या है, आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं इस चार नंबर के क्वेश्चंस में। मेंडल के वंशानुगत नियम का वर्णन कीजिए, चार नंबर में पूछ दिया है। आठ नंबर में देखिए आपका मेटलर्जी पूछ दिया, आयरन का मेटलर्जी पूछ दिया, और उसके बाद देखते क्या है आपका अर्धचालक का पूछ दिया, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। और उसके बाद तो ये आठ नंबर के हिसाब से देख रहे हैं कि ये जो आपका क्या आ गया, आप मेटलर्जी ऑफ आयरन, उसके बाद अर्धचालक सेमीकंडक्टर पूछ दिया, पी एन संधि आपका पी एन जंक्शन डायोड पूछ दिया, ये आठ नंबर के हिसाब से पूछ दिया। उसके बाद देखते हैं मानव के श्वसनांगों का सचित्र वर्णन करेंगे, है ना। आप यहाँ पे इसको कभी आप पढ़े थे क्या है दो चार और आठ के हिसाब से, मैंने क्या कहा था अगर ये पूछेगा तो पंद्रह में भी अगर फंक्शन लंग्स का पूरा फंक्शन, सब चीजें पूछ दिया तो बड़े क्वेश्चन भी बन सकता है। तो यहाँ पे श्वसन अंगों का केवल वर्णन कीजिए, इनके फंक्शन, आपका लंग्स फेफड़ा कैसे काम करता है, इन सभी बातों को लिखते तो हो सकता है ये आपका पंद्रह में भी पूछ सकता है, ठीक है। इसी कारण मैं इसमें पंद्रह की संभावना भी जताया था, ठीक है। चलिए last content of today's session, जिसमें कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि पंद्रह नंबर के क्वेश्चन, तो पंद्रह नंबर के क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कहाँ से पूछा है। पंद्रह नंबर के क्वेश्चन एक फिजिक्स से पूछा है, जैसे प्रकाश विद्युत प्रवाह के नियम लिखिए, आइंस्टीन इक्वेशन, दिल्ली फ्रीक्वेंसी, कार्यफलन, ये सब चीजें लिखा है। आपकी किताब एस सी ई आर टी में नहीं है तो ये पंद्रह नंबर के हिसाब से क्वेश्चन आपका छूट जाता। तो ये चीजें को समझना है, ये इंपॉर्टेंट है। ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो है आपका आ, बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखेंगे बायो ह्यूमन हार्ट का फंक्शन, ये भी मैंने आपको बताया कि पंद्रह नंबर के हिसाब से रेडी करना है और ये आया हुआ है, ठीक है। I hope ये जो सेशन है थोड़ा लंबा जरूर था, लेकिन थोड़ा सा मुझे आपको ये बताने का प्रयास करना था कि प्रीवियस ईयर्स के ट्रेंड क्या हैं, आपके प्रश्न कहाँ से बन रहे हैं, तो उन प्रश्नों को थोड़ा गंभीरता के साथ हमको समझना पड़ेगा, ताकि बड़े क्वेश्चन की जगह अगर ज़्यादा बड़े क्वेश्चन वाले जो सेगमेंट हैं अच्छे से रेडी करना है, क्योंकि पूरे के पूरे मार्क्स आपको उसमें मिल सकते हैं, ठीक। और लास्ट में इन बातों के साथ मैं समाप्त करूंगा कि ये साइंस का पेपर है, इसे थोड़ा सीरियसली आप लेंगे, अच्छे से रेडी करेंगे तो आप न केवल सेलेक्ट होंगे बल्कि आप अपने ड्रीम पोस्ट को भी पा सकेंगे, क्योंकि यहाँ मार्क्स कम कटेंगे, जो आपको ज़्यादा मार्क्स दिलाएगा, ज़्यादा मार्क्स दिलाएगा तो आप अपने कॉम्पिटिटर से, आप अपने कॉम्पिटिटर फ्रेंड से बहुत आगे निकल जाएंगे और वो अपने ड्रीम पोस्ट की ओर ज़रूर उसे हासिल करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में हम एनवायरनमेंट और टेक्नोलॉजी के एनालिटिकल व्यू के साथ और कुछ नए अप्रोच के साथ। Thank you so much, have a nice day.